अगस्त अगस्त 2023 में आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय M A H U A ने स्मार्ट सिटीज मिशन के अंतर्गत आयोजित India smart cities awards contest I S A C प्रतियोगिता के विजेताओं की घोषणा की। नेशनल स्मार्ट सिटी अवार्ड में कौन सा शहर दूसरे स्थान पर रहा? तो ये रहा सूरत, ठीक है। Smart India smart cities award contest 2022 के बारे में देखते हैं। वितरण तिथि 27 सितंबर 2023। संस्करण कौन था? संस्करण चौथा संस्करण था, ठीक है। विजेताओं को सम्मानित किया गया राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा। पिछला संस्करण 2018, 19 और 20 में आयोजित हुआ। अवार्ड प्रदान किया जाता है छह श्रेणियों में कुल चौंसठ अवार्ड। परियोजना पहला परियोजना पुरस्कार दस अलग अलग थीम, दूसरा इनोवेशन पुरस्कार दो अलग अलग थीम, तीसरा राष्ट्रीय क्षेत्रीय शहर पुरस्कार, चौथा है राज्य पुरस्कार, पांचवा केंद्र शासित राज्य पुरस्कार, छठा पार्टनर पुरस्कार तीन अलग अलग थीम के लिए। विजेताओं की सूची। इस राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी अवार्ड विजेता पहले नंबर पर इंदौर मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश का, दूसरा है सूरत गुजरात का, तीसरा है आगरा उत्तर प्रदेश का, ठीक है। राज्य पुरस्कार विजेता पहले नंबर पर मध्य प्रदेश, दूसरे नंबर पर तमिलनाडु, तीसरे पर राजस्थान और उत्तर प्रदेश, ठीक है। यूटी अवार्ड में, यूटी अवार्ड में है चंडीगढ़, ठीक है। ईस्ट जोन यानी जोनल स्मार्ट सिटी अवार्ड विजेता कौन है? रांची झारखंड, भुवनेश्वर उड़ीसा, ठीक है। वेस्ट जोन में जोनल स्मार्ट सिटी अवार्ड विजेता कौन है? अहमदाबाद पहले नंबर पर गुजरात का और सोलापुर महाराष्ट्र का, ठीक है। साउथ जोन में है कोयम्बटूर तमिलनाडु का और बेलगावी कर्नाटक से, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट जोन ये है कोहिमा नागालैंड और नामची सिक्किम में, ठीक है। नॉर्थ जोन में है वाराणसी उत्तर प्रदेश और उदयपुर राजस्थान में, ठीक है। निर्मित पर्यावरण श्रेणी का अवार्ड विजेता पहले नंबर पर कोयम्बटूर, दूसरे पर इंदौर, तीसरे पर न्यू टाउन कोलकाता एवं कानपुर। संस्कृत श्रेणी का अवार्ड विजेता अहमदाबाद, भोपाल और तंजावुर। इकोनॉमी श्रेणी का अवार्ड विजेता जबलपुर, इंदौर और लखनऊ। गवर्नेंस श्रेणी का अवार्ड विजेता चंडीगढ़, पिपरी पिपरी चिंचवड़ चिंचवड़।
जबलपुर और उदयपुर, एवं उदयपुर, ठीक है। सैनिटेशन श्रेणी का अवार्ड विजेता इंदौर, काकीनाडा, अहमदाबाद और चंडीगढ़, ठीक है। सोशल इम्पैक्ट श्रेणी में अवार्ड विजेता बड़ोदरा, आगरा, रायपुर एवं थूथुकुडी। अर्बन एनवायरनमेंट श्रेणी में विजेता इंदौर पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर शिवमोगा, तीसरे पर जम्मू जम्मू। जल श्रेणी में विजेता पहले नंबर पर इंदौर, दूसरे पर आगरा, तीसरे पर राजकोट। कोविड इनोवेशन श्रेणी में अवार्ड विजेता पहले नंबर पर सूरत, दूसरे पर इंदौर, तीसरे पर आगरा, ठीक है। आईसीसीसी बिजनेस मॉडल श्रेणी में विजेता पहले पर अहमदाबाद, दूसरे पर सूरत, तीसरे पर आगरा एवं ग्वालियर। मोबिलिटी श्रेणी में विजेता पहले पर चंडीगढ़, दूसरे पर न्यू टाउन कोलकाता, तीसरे पर सागर। इनोवेशन आइडिया श्रेणी में विजेता हुबली और हुबली धारवाड़, दूसरे पर सूरत, तीसरे पर रायपुर। स्मार्ट सिटी मिशन का उद्देश्य 25 जून 2015 को शुरू किए गए इस मिशन का उद्देश्य स्मार्ट सॉल्यूशन के माध्यम से अपने नागरिकों को मुख्य बुनियादी ढांचा, स्वच्छ और टिकाऊ वातावरण और सामान्य जीवन जीवन की गुणवत्ता प्रदान करना है, ठीक है। अगस्त 2023 में भारत का पहला बायोडायवर्सिटी विलेज एटलस किसने जारी किया? तो ये किया प्रमोद सावंत ने। प्रमोद सावंत कौन है? तो ये गोवा के मुख्यमंत्री हैं। भारत का पहला बायोडायवर्सिटी विलेज एटलस जारी किया, जारी जारी तिथि 16 अगस्त 2023 को। जारीकर्ता प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री गोवा के हैं। जारी एटलस भारत का पहला बायोडायवर्सिटी विलेज एटलस। उत्तरी गोवा के मायेम गांव का जैव विविधता एटलस विशेष, यह भारत का पहला विलेज एटलस है, ठीक है। अगस्त 2023 में भारत के किस राज्य में भारत का पहला एआई स्कूल लॉन्च किया गया? तो ये केरल में लॉन्च किया गया, ठीक है। भारत का पहला AI artificial intelligence school launch launch तिथि 22 अगस्त 2023 को। लॉन्च करता रामनाथ कोविंद, भारत के पूर्व राष्ट्रपति, ठीक है। लॉन्च स्थल शांतिगिरी विद्या भवन, तिरुवनंतपुरम, केरल, ठीक है। एआई स्कूल के बारे में देखते हैं।
भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्कूल है। यह स्कूल कक्षा आठ से बारह तक के छात्रों के लिए होगा। एआई स्कूल के छात्रों को कई संकाय सदस्यों, विभिन्न स्तरों के परीक्षण योग्यता, परिशिक्षा, परीक्षा परामर्श, कैरियर कैरियर योजना सहायता और मेमोरी ट्रिक्स से सहायता मिलेगी। अगस्त 2023 में भारत का पहला three D printed post office किस शहर में खोला गया? तो ये खोला गया बेंगलुरु में। ठीक है। भारत का पहला three D printed post office उद्घाटन तिथि 18 अगस्त 2023 को। उद्घाटन स्थल बेंगलुरु के कैम्ब्रिज लेआउट में। उद्घाटनकर्ता अश्विनी वैष्णव केंद्रीय रेल मंत्री हैं। ठीक है। डाकघर का निर्माण Larsen and Toubro construction IIT Madras की तकनीक के सहयोग से बनाया गया। ठीक है। अगस्त 2023 में घोषित प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के लिए कितना बजट निर्धारित किया गया है? तो ये किया गया है तेरह हजार करोड़ रुपए। ठीक है। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के बारे में देखते हैं। ठीक है। मंजूरी तिथि 16 अगस्त 2023 को, लागू तिथि 17 सितंबर 2023 को। घोषणाकर्ता प्रधानमंत्री भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने का घोषणा किया। ठीक है। स्वीकृत बजट तेरह हजार करोड़ रुपए पाँच वर्षों के लिए 2023-24 से लेके 27-28 के लिए। ठीक है। योजना का पूरा नाम पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान योजना। योजना के बारे में देखते हैं। ठीक है। ग्रामीण और शहरी भारत के पारंपरिक कारीगरों और शिल्पकारों को समर्थन देने के लिए केंद्रीय योजना पहली बार 18 पारंपरिक व्यापारों को शामिल किया गया किया जाएगा। पाँच परसेंट रियायती ब्याज दर के साथ एक लाख रुपए की पहली किस्त और दो लाख रुपए की दूसरी किस्त तक ऋण की सहायता है। योजना के घटक मान्यता प्रमाण पत्र और आईडी कार्ड, कौशल उन्नयन टूल किट प्रोत्साहन, ऋण सहायता, डिजिटल लेन के लिए प्रोत्साहन और विपणन समर्थन, प्रशिक्षण की अवधि में वजीफा प्रतिदिन पाँच सौ रुपये। प्रशिक्षण अवधि में वजीफा प्रतिदिन पाँच सौ रुपये के हिसाब से दिया जाएगा। लाभार्थी कौन कौन होगा? कारपेंटर, नाव बनाने वाले, अस्त्र बनाने वाले, लोहार, ताला बनाने वाले, सुनार, कुम्हार, दर्जी, धोबी, नाई इत्यादि।
अगस्त 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने अदालत परिसर में प्रवेश हेतु ऑनलाइन पास के लिए किस पोर्टल को लॉन्च किया है? तो किया है सुस्वागतम को, ठीक है। सुस्वागतम पोर्टल के बारे में देखते हैं क्या है। लॉन्च थी 10 अगस्त 2023 को। लॉन्च करता सुप्रीम कोर्ट ने लॉन्च किया। कार्य हेतु अदालत परिसर में प्रवेश हेतु ऑनलाइन पास के लिए, ठीक है। सुस्वागतम पोर्टल अब वकीलों, वादियों, क्लर्कों, आगंतुकों और मीडिया कर्मों कर्मियों को ऐप के साथ पंजीकरण करने और सुप्रीम कोर्ट के लिए ऑनलाइन प्रवेश पास बनाने की अनुमति देगा। अगस्त 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कितने अमृत भारत स्टेशन की आधारशिला रखी? तो ये रखी 508, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री ने देश भर में 508 रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास की आधारशिला रखी, ठीक है। आधारशिला रखने की तिथि 6 अगस्त 2023 को आधारशिला रखी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, ठीक है। पुनर्विकास के लिए चयनित रेलवे स्टेशन की लागत लगभग चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ रुपए है। पुनर्विकास संबंधी योजना, पुनर्विकास संबंधी योजना अमृत भारत रेलवे स्टेशन योजना के अंतर्गत, ठीक है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखें। पुनर्विकास के लिए चयनित 27 राज्यों एवं संघ शासित राज्यों के 508 रेलवे स्टेशनों में उत्तर प्रदेश के पचपन, उत्तर प्रदेश के पचपन कुल एक सौ उनचास में, राजस्थान के पचपन, बिहार के उनचास, महाराष्ट्र के चौवालीस, पश्चिम बंगाल के सैंतीस, मध्य प्रदेश के चौंतीस, असम के बत्तीस, उड़ीसा के पच्चीस, पंजाब के बाईस, गुजरात के इक्कीस, तेलंगाना के इक्कीस, झारखंड के बीस, आंध्र प्रदेश के अट्ठारह, तमिलनाडु के अट्ठारह, हरियाणा के पंद्रह और कर्नाटक के तेरह स्टेशन सम्मिलित शामिल हैं, ठीक है। इन स्टेशनों का पुनर्विकास अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत योजना के अंतर्गत किया जा रहा है। इस योजना के अंतर्गत देश भर में देश भर के कुल बारह सौ पचहत्तर स्टेशनों का पुनर्विकास किया जा रहा है, ठीक है। अगस्त 2023 में भारत सरकार ने इनवॉइस प्रोत्साहन योजना मेरा बिल मेरा अधिकार, मेरा बिल मेरा अधिकार की घोषणा की है। योजना की शुरुआत कब की गई? ये की गई एक सितंबर 2023 को, ठीक है। मेरा बिल मेरा अधिकार घोषणा माह अगस्त 2023 को, शुभारंभ तिथि एक सितंबर 2023 को। शुभारंभकर्ता किसने शुभारंभ किया? वित्त मंत्रालय भारत सरकार द्वारा शुभारंभ हुआ, ठीक है।
उद्देश्य क्या है? इस योजना का उद्देश्य आम जनता के व्यवहार में आमूलचूल बदलाव लाना है ताकि वे समस्त विक्रेताओं से जीएसटी बिल मांगने को अपना अधिकार और हक मानना शुरू कर दें। योजना का विवरण। यह योजना एक सितंबर 2023 से शुरू की गई। यह योजना आरंभ में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में असम, गुजरात, हरियाणा और केंद्र शासित प्रदेशों पुदुचेरी, दादर नगर हवेली, दमन और दीव में, दमन दीव में शुरू की जाएगी। इनवॉइस आईओएस एवं एंड्रॉयड पर उपलब्ध मोबाइल एप्लीकेशन मेरा बिल मेरा अधिकार के साथ साथ वेब पोर्टल वेब मेरा बिल वेब मेरा bill dot G S T dot gov dot in पर भी अपलोड किए जा सकते हैं। जुलाई 2023 में केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह द्वारा निर्वाह वर्तमान अमित शाह द्वारा वर्तमान चुनौतियों से निपटने के लिए कहाँ पर विमानन सुरक्षा नियंत्रण केंद्र एविएशन सिक्योरिटी कंट्रोल सेंटर का उद्घाटन किया गया? तो ये किया गया नई दिल्ली में, ठीक है। कहाँ किया गया? नई दिल्ली में किया गया। अब इसके बाद विमानन सुरक्षा नियंत्रण केंद्र के बारे में देखते हैं। उद्घाटन तिथि 22 जुलाई 2023 को। उद्घाटन स्थल केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ द्वारा सीआईएसएफ परिसर महिपालपुर नई दिल्ली में हुआ, ठीक है। उद्घाटनकर्ता केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने किया, ठीक है। घटक क्या है? चार घटक हैं इसके: संचार एवं नियंत्रण केंद्र, घटना प्रबंधन केंद्र, विमानन अनुसंधान केंद्र, डेटा सेंटर। मुख्य विशेषताएँ के बारे में पढ़ें देखते हैं, ठीक है। इसके माध्यम से किसी निश्चित समय पर यात्रियों की संख्या के बारे में सही जानकारी प्राप्त की जा सकेगी। यात्रियों और हवाई यातायात के डेटा की चौबीस गुणे सात निगरानी, ठीक है। अति विशिष्ट व्यक्तियों के आगमन, बम की धमकी वाली कॉल, सुरक्षा उपकरणों का उपयोग आदि की जानकारी एकत्र की जाएगी। जुलाई 2023 में केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने किस क्रूज का साबरमती रिवर फ्रंट पर शुभारंभ किया? तो ये किया अक्षर रिवर क्रूज, ठीक है।
Ahmedabad with Sabarmati river front Akshar river cruise का शुभारंभ किया गया। इसके बारे में देखते हैं। शुभारंभ तिथि दो जुलाई 2023 को शुभारंभकर्ता केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा किया इन्होंने, ठीक है। शुभारंभ स्थल अहमदाबाद स्थित साबरमती रिवर फ्रंट पर। क्रूज का नाम अक्षर रिवर क्रूज, ठीक है, अक्षर रिवर क्रूज। विकासकर्ता अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और Sabarmati river front development corporation limited ने मिलकर किया, ठीक है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखते हैं। क्रूज का निर्माण पंद्रह करोड़ रुपए की लागत से मेक इन इंडिया के तहत किया गया है, ठीक है। इकसठ एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ यात्रियों की क्षमता वाला यह क्रूज तीस मीटर लंबा है, ठीक है। जुलाई 2023 में वर्ष इक्कीस बाईस के लिए शिक्षा पर राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के लिए मार्गदर्शन पर, पर, प्रदेशों के लिए प्रदर्शन प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0 जारी किया गया। इस संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, इस इंडेक्स में राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों को 10 श्रेणियों ग्रेडों में वर्गीकृत किया गया है। किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने शीर्ष पाँच ग्रेडों में स्थान प्राप्त नहीं किया है। पंजाब और चंडीगढ़ सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। तो इसमें सभी कथन सत्य हैं, ठीक है। अब इसके बारे में देखते हैं। वर्ष 2021-22 के लिए राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों के लिए प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0 PGI 2.0 जारी किया गया। जारी तिथि है सात जुलाई 2023। जारीकर्ता शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जारी किया गया है, ठीक है। तैयार किया गया शिक्षा मंत्रालय के स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने। इंडेक्स आकलन करता है राज्य और केंद्र शासित प्रदेश स्तर पर स्कूली शिक्षा प्रणाली के प्रदर्शन का। यह इंडेक्स पहली बार जारी किया गया वर्ष 2017-18 के लिए। इंडेक्स में शामिल संकेतकों की संख्या टोटल तिहत्तर है। कुल अंक कितने हैं? एक हज़ार। राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को विभाजित किया गया है दस श्रेणियों और ग्रेडों में। राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों का प्रदर्शन श्रेणी और ग्रेड अंक कितने हैं? केंद्र और राज्य <clears throat> केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या। दक्ष दक्ष श्रेणी में नौ सौ इकतालीस से लेके एक हज़ार जिसका अंक है वो दक्ष श्रेणी में आते हैं, तो इसमें कोई नहीं है, ठीक है। उत्कर्ष में आठ सौ इक्यासी से नौ सौ चालीस में इसमें भी कोई नहीं है। अति उत्तम में आठ सौ इक्कीस से आठ सौ अस्सी में भी कोई नहीं है। उत्तम में सात सौ इकसठ से आठ सौ बीस में भी कोई नहीं है। प्रचेष्टा वन में सात सौ एक से सात सौ साठ में भी एक कोई नहीं है। प्रचेष्टा टू में सात छः सौ इकतालीस से सात सौ में दो है।
ठीक है, दो राज्य हैं, दो राज्य या केंद्र शासित प्रदेश। प्रचेष्टा थ्री में पाँच सौ इक्यासी से छः सौ चालीस के बीच इसमें छः राज्य हैं, छः राज्य हैं। आकांक्षी वन में पाँच सौ इक्कीस से पाँच सौ अस्सी में तेरह राज्य हैं। आकांक्षी टू में चार सौ इकसठ से पाँच सौ बीस अंक है, इसमें बारह राज्य हैं। आकांक्षी थ्री में चार सौ एक से चार सौ साठ में तीन राज्य हैं। ठीक है, शीर्ष पाँच ग्रेड में स्थान प्राप्त करने वाले राज्य केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या ज़ीरो है। शीर्ष स्थान प्राप्त करता राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश पंजाब एवं चंडीगढ़ प्रचेष्टा टू ग्रेड, प्रचेष्टा टू ग्रेड छठवां, छठवें ग्रेड में है। ओवरऑल रैंकिंग की सातवीं श्रेणी में गुजरात, केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, दिल्ली, पुदुचेरी है। ओवरऑल रैंकिंग की आठवीं श्रेणी में छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, गोवा, हरियाणा, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, दमन दीव एवं दादर नगर हवेली कुल तेरह राज्य, तेरह और केंद्र, तेरह राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं। ओवरऑल रैंकिंग में नौवीं श्रेणी में, नौवीं श्रेणी में असम, नागालैंड, उड़ीसा, जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, मणिपुर, तेलंगाना, त्रिपुरा, लद्दाख एवं उत्तराखंड सहित बारह राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, सबसे निचला ग्रेड आकांक्षी थ्री प्राप्तकर्ता राज्य अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम है। ठीक है, उत्तर प्रदेश एवं बिहार का ग्रेड आकांक्षी टू में है। जुलाई 2023 में फिक्की ई वाई द्वारा जारी report road safety in India navigating through nuances के अनुसार सड़क दुर्घटनाओं में होने वाली कुल मौतों में कितने प्रतिशत लोग भारत में हर साल मौत का शिकार हो रहे हैं? जुलाई 2023 में फिक्की द्वारा रिपोर्ट के अनुसार road safety in India India navigating through nuances के अनुसार सड़क दुर्घटनाओं में होने वाली कुल मौतों में कितने प्रतिशत लोग भारत में हर साल मौत का शिकार हो रहे हैं? तो ये हो रहे हैं ग्यारह परसेंट। ठीक है, road safety in India navigating to through nuances nuances report 2023 जारी तिथि 18 जुलाई 2023, जारीकर्ता फिक्की। सड़क दुर्घटना में भारत होने वाली की मृत्यु ग्यारह percent, one point five million यानी। ठीक है, सड़क दुर्घटना में मृत्यु के मामले में भारत का विश्व में स्थान पहला है, पहला स्थान है, ठीक है, सड़क दुर्घटना में। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, रिपोर्ट के अनुसार विश्व भर में प्रत्येक 24 सेकंड में यातायात दुर्घटना से एक व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार 1.3 अरब से अधिक मौतों और 50 मिलियन गंभीर चोटों के साथ सड़क दुर्घटना मृत्यु का आठवां प्रमुख कारण है। रिपोर्ट के अनुसार भारत में सड़क दुर्घटना में हम एस्टोनिया की आबादी के बराबर संख्या के लोगों को खो रहे हैं। एस्टोनिया की दुर्घटना में हम एस्टोनिया की आबादी के बराबर संख्या में लोगों को खो रहे हैं। भारत ब्रासीलिया घोषणा या घोषणा का हस्ताक्षर करता है। भारत ब्राजीलिया, ब्रासीलिया का घोषणा का हस्ताक्षर करता है, जिसका लक्ष्य 2023 तक तक सड़क यातायात दुर्घटनाओं में से होने वाली वैश्विक मौतों और चोटों की संख्या का आधा करना है। ई वाई ज़िले से पहले ई वाई ई वाई जिसे पहले अर्नस्ट एंड यंग के नाम से जाना जाता था, वर्ष उन्नीस सौ नवासी में लंदन में स्थापित पेशेवर सेवाओं की एक बहुराष्ट्रीय फर्म है। जुलाई 2023 में राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया मुक्त मिशन दो मिशन का शुभारंभ किया गया। इस संदर्भ में निम्न कथनों पर विकास विचार कीजिए। राष्ट्रीय स्किल राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया मुक्त मिशन का लक्ष्य वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक लाल रुधिर कोशिकाओं रक्तहीनता को खत्म करना है। इस मिशन दूसरा है, इस मिशन के तहत अगले तीन वर्षों में यानी 2023-24 से लेके 2025-26 तक में लगभग सात करोड़ लोगों की जांच की जाएगी। ठीक है, तो ये पहला और दूसरा दोनों सही है। ठीक है, इसमें अब इसके बारे में राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया मुक्त मिशन शुभारंभ तिथि एक जुलाई 2023, शुभारंभकर्ता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, शुभारंभ स्थल शहडोल मध्य प्रदेश से किया। लक्ष्य दो हज़ार सैंतालीस तक लाल रुधिर कोशिका रक्तहीनता को खत्म करना है। मिशन के तहत जांच की जाएगी दो हज़ार तेईस तेईस चौबीस से लेकर पच्चीस छब्बीस तक लगभग सात करोड़ लोगों की। ठीक है, जुलाई 2023 में राज्यसभा के सभापति ने लैंगिक समानता स्थापित करते हुए उपसभापतियों के पैनल में कितने प्रतिशत महिला सदस्यों को मनोनीत किया है? तो यह पचास प्रतिशत महिलाओं को मनोनीत किया है, महिला सदस्यों को मनोनीत किया है। उप सभापतियों के पैनल में महिला सदस्यों का मनोनयन मनोनयन माह जुलाई 2023 में। मनोनयनकर्ता जगदीप धनखड़ राज्यसभा के सभापति। उपसभापति के पैनल में सदस्य आठ सदस्य, मनोनीत महिला पचास प्रतिशत, कुल चार कुल चार महिला।
मनोनीत महिला का नाम श्रीमती पीटी उषा पहले नंबर पर पद्मश्री पुरस्कार विजेता और एक प्रसिद्ध एथलीट हैं ये। श्रीमती दूसरे नंबर श्रीमती यस अप्रैल 2022 में नागालैंड से राज्यसभा के रूप में चुनी गई पहली महिला है और संसद या राज्य विधानसभा के किसी भी सदन के लिए चुनी गई दूसरी महिला हैं। तीसरे नंबर डॉक्टर फौजिया खान। सॉरी। वह राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी से हैं जो अप्रैल 2020 में राज्यसभा के लिए चुनी गई हैं। श्रीमती सुलता देव चौथे नंबर पर हैं। वह बीजू जनता दल से हैं जो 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 जुलाई 2022 में राज्यसभा के लिए चुनी गई। ठीक है। जुलाई 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने वरिष्ठ अधिवक्ता पद पर आवेदन करने के लिए न्यूनतम आयु वर्ष सीमा का निर्धारण किया है, जो वो न्यूनतम आयु सीमा है। क्या है? तो यह है पैंतालीस वर्ष। सुप्रीम कोर्ट ने में वरिष्ठ अधिवक्ता पद के लिए नया दिशा निर्देश क्या है? संदर्भ, सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करने वाले वरिष्ठ अधि अधिवक्ताओं के पदनाम के लिए नए दिशा निर्देश शीर्षक guidelines for destination designation of senior advocate by the Supreme Court of India 2023 के तहत प्रकाशित किया गया। निर्देश माह जुलाई 2023 में निर्देशकर्ता सुप्रीम कोर्ट, निर्देश का आधार इंदिरा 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 जयसिंह बनाम भारत संघ 2017। नए दिशा निर्देश के तहत न्यूनतम उम्र 45 वर्ष। जुलाई 2023 में अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? ये किया गया नई दिल्ली में। जुलाई 2023 में अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो किया गया नई दिल्ली में। अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2023 का आयोजन आयोजन अवधि उनतीस से 30 जुलाई 2023 तक। आयोजन स्थल प्रगति मैदान भारत मंडपम में नई दिल्ली में। ठीक है। उद्घाटनकर्ता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आयोजन अवसर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 लागू करने करने के तीसरी वर्षगांठ के अवसर पर। उद्देश्य, इस समागम का उद्देश्य शिक्षाविदों, क्षेत्र विशेषज्ञों, नीति निर्माताओं निर्माताओं, उद्योग प्रतिनिधियों, शिक्षकों और स्कूलों, उच्च शिक्षा और कौशल संस्थानों के छात्रों सहित अन्य लोगों को राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने संबंधी अपनी अंतर्दृष्टि, सफलता की गाथाओं तथा सर्वोत्तम गौर सर्वोत्तम तौर तरीकों को साझा करने तथा इन्हें आगे ले जाने के क्रम में रणनीतियाँ तैयार करने के लिए एक मंच प्रदान करना। ठीक है।
अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने बासठ सौ सात स्कूलों को पीएम श्री योजना के तहत 630 करोड़ रुपए धनराशि की पहली किस्त जारी किया। प्रधानमंत्री ने शिक्षा और कौशल पाठ्यक्रम की बारह बारह भारतीय भाषाओं में अनुदित पुस्तकों का विमोचन किया। ठीक है। जुलाई 2023 में नीति आयोग के द्वारा जारी राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 के अनुसार निम्नलिखित कथनों पर कौन सही नहीं है? ठीक है, देखते हैं कौन सही नहीं है। वर्ष 2015-16 में 2019 पंद्रह सोलह से 2019-21 की अवधि कुल पाँच वर्ष के दौरान रिकॉर्ड तेरह दशमलव चौवन करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए हैं। गरीबों की संख्या में सर्वाधिक गिरावट उत्तर प्रदेश में दर्ज की गई है, जहाँ तीन दशमलव फोर थ्री करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए हैं। भारत में बहुआयामी गरीबों की संख्या जो 2015-16 से 15-16 में चौबीस दशमलव आठ पाँच थी, गिरकर वर्ष दो हज़ार उन्नीस इक्कीस में चौदह दशमलव छियानवे हो गई। ठीक है। प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक गरीब आबादी झारखंड में रहती है। ठीक है, तो यही नहीं सही है। प्रतिशत की दृष्टि से सर्वाधिक आबादी आबादी झारखंड में रहती है, यही गलत है। ठीक है। राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 जारी तिथि 17 जुलाई 2023, जारीकर्ता नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन कुमार बेरी ने किया। ठीक है। रिपोर्ट का पूरा नाम राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एक प्रगति समीक्षा 2023, संस्करण दूसरा संस्करण पहला नवंबर, पहला संस्करण का हुआ 2021 में जारी किया गया, नवंबर 2021 में। आधार आधार क्या है? नवीनतम राष्ट्रीय परिवार सर्वेक्षण N F H S five उन्नीस से इक्कीस। आयाम क्या है? तीस तीन है। स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर, प्रत्येक को एक एक तिहाई भारांक दिया गया है। संकेतक कितने हैं? तो बारह। एस डी जी संरेखिंग, पोषण, बाल किशोर मृत्यु दर, मातृ स्वास्थ्य, स्कूली शिक्षा के वर्ष, स्कूल में उपस्थिति, रसोई गैस, स्वच्छता, पेयजल, बिजली, आवास, परिसंपत्ति, बैंक खाते।
सर्वाधिक बहुआयामी गरीबी से ग्रस्त पाँच राज्य, बिहार तैंतीस दशमलव सात छः परसेंट, झारखंड अट्ठाईस दशमलव आठ एक परसेंट, मेघालय सत्ताईस दशमलव सात नौ परसेंट, उत्तर प्रदेश बाईस दशमलव नौ तीन परसेंट, मध्य प्रदेश बीस दशमलव छः तीन परसेंट। न्यूनतम बहुआयामी गरीबी से ग्रस्त पाँच राज्य, केरल ज़ीरो दशमलव पाँच पाँच परसेंट, गोवा ज़ीरो दशमलव आठ चार परसेंट, तमिलनाडु दो दशमलव दो ज़ीरो परसेंट, सिक्किम दो दशमलव छः ज़ीरो परसेंट, पंजाब चार दशमलव सात पाँच परसेंट। सर्वाधिक बहुआयामी गरीबी से ग्रस्त तीन केंद्र शासित प्रदेश, दादर नगर हवेली दमन एवं दीव, नौ दशमलव नौ दशमलव दो वन दो वन परसेंट, नाइन दशमलव two one percent. Jammu Kashmir four दशमलव एट ज़ीरो परसेंट, लद्दाख थ्री दशमलव फाइव थ्री परसेंट, चंडीगढ़ थ्री दशमलव फाइव टू परसेंट। न्यूनतम बहुआयामी गरीबी से ग्रस्त तीन केंद्र शासित प्रदेश, पुदुचेरी ज़ीरो दशमलव पाँच पाँच percent, Lakshadweep one point one one percent, Andaman Nicobar द्वीप समूह two point three zero percent. अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, रिपोर्ट के अनुसार 2015-16 से 19-21 पाँच वर्षों की अवधि के दौरान रिकॉर्ड तेरह दशमलव चौवन करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए हैं। भारत में बहुआयामी गरीबों की संख्या जो पंद्रह सोलह में चौबीस दशमलव पचासी थी, गिरकर उन्नीस इक्कीस में चौदह दशमलव छियानवे हो गई है। इसमें कुल नौ दशमलव आठ नौ परसेंट की उल्लेखनीय गिरावट दर्ज की गई है। 2015-16 से 2019-21 की अवधि के दौरान सर्वाधिक तीन दशमलव फोर थ्री करोड़ लोग उत्तर प्रदेश की बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए। इसके बाद बिहार दो दशमलव टू फाइव करोड़ और मध्य प्रदेश में एक दशमलव थ्री फाइव करोड़ का स्थान आता है। ठीक है। पंद्रह दो हज़ार पंद्रह सोलह से दो हज़ार उन्नीस इक्कीस की अवधि के दौरान शहरी क्षेत्रों में गरीबी आठ दशमलव छः पाँच परसेंट से गिरकर पाँच दशमलव दो सात परसेंट हो गई। इसके मुकाबले ग्रामीण क्षेत्रों में की गरीबी तीव्रतम गति से बत्तीस दशमलव फाइव नाइन, बत्तीस दशमलव पाँच नौ परसेंट से घटकर उन्नीस दशमलव दो आठ परसेंट हो गई। ठीक है। बहुआयामी गरीबी सूचकांक एम पी आई मूल्य मूल्य zero point one one seven से लगभग आधा होकर zero point zero six six हो गया है। इस दौरान गरीबी की तीव्रता सैंतालीस परसेंट से घटकर चौवालीस परसेंट हो गई। बहुआयामी गरीबी सूचकांक एम पी आई के सभी बारह मापदंडों में उल्लेखनीय सुधार हुआ है, जिसके फलस्वरूप भारत वर्ष 2030 की निर्धारित समय सीमा से काफ़ी पहले एसडीजी लक्ष्य वन पॉइंट टू बहुआयामी गरीबी को कम से कम आधा करने का लक्ष्य को हासिल करने के पथ पर अग्रसर है। ठीक है, इसका पहला संस्करण नवंबर 2021 में जारी किया गया था, जो राष्ट्रीय परिवार सर्वेक्षण four N F S N F H S four दो हज़ार पंद्रह सोलह पर आधारित था। इस रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश की बाईस दशमलव तिरानवे, बाईस दशमलव नौ तीन परसेंट आबादी बहुआयामी गरीबी से ग्रस्त है, जो गत संस्करण में सैंतीस दशमलव छः आठ परसेंट थी। ठीक है, अद्यतन नीति आयोग के अनुसार 2005-6 के बाद से एमपीआई में उल्लेखनीय गिरावट दर्ज की गई, जो 2013-14 में उनतीस दशमलव एक सात प्रतिशत से बढ़कर बाईस, दो हज़ार बाईस तेईस में ग्यारह दशमलव दो आठ प्रतिशत हो गई है, जो सत्रह दशमलव आठ, सत्रह दशमलव आठ नौ प्रतिशत की कमी है। परिणाम स्वरूप पिछले नौ वर्षों में चौबीस दशमलव एट दो करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर निकल पाए हैं। ठीक है, जुलाई 2023 में अडानी ग्रुप ने झारखंड के गोड्डा में स्थापित ultra super critical thermal power plant U S C T P P T P P से किस देश को पूर्ण लोड बिजली आपूर्ति की शुरू, आपूर्ति शुरू की है? ठीक है, तो ये है नेपाल को। ठीक है, भारत के पहले ट्रांसनेशनल पावर प्रोजेक्ट से बिजली आपूर्ति शुरू, बिजली आपूर्ति की गई झारखंड के गोड्डा गोड्डा में अडानी ग्रुप के ultra super critical thermal power plant से। आपूर्ति किस देश को की गई? तो ये बांग्लादेश को की गई। प्लांट की क्षमता 1600 मेगावाट है। ठीक है, आठ आठ सौ मेगावाट की दो यूनिट। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखते हैं। यह भारत की पहली चालू अंतर्राष्ट्रीय बिजली परियोजना है, जहां उत्पादित बिजली का 100% दूसरे देश को आपूर्ति की जाती है। वर्ष 2017 के पावर परचेज एग्रीमेंट के तहत 25 सालों तक गोड्डा पावर प्लांट से बांग्लादेश को बिजली आपूर्ति की जाएगी। जुलाई 2023 में न्यूनतम आय गारंटी विधेयक पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो ये बना राजस्थान। ठीक है, राजस्थान न्यूनतम आय गारंटी विधेयक 2023 पारित करने वाला पहला देश, पहला राज्य बना। ठीक है, इसके संदर्भ में देखते हैं। 21 जुलाई 2023 को राजस्थान विधानसभा ने राजस्थान न्यूनतम आय गारंटी विधेयक 2023 ध्वनिमत से पारित कर दिया। इस प्रकार का विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है।
विधेयक के प्रमुख प्रावधान। विधेयक में राज्य के सभी परिवारों, चाहे वह ग्रामीण हो या शहरी, को प्रत्येक वित्तीय वर्ष में 125 दिनों की रोजगार गारंटी दी गई है। ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में पहले ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में महीने में 25 दिन के अतिरिक्त रोजगार रोजगार की गारंटी। विधेयक में वृद्ध या विकलांग, एकल महिला आदि के मामले में न्यूनतम एक हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन का प्रावधान किया गया है। इसमें प्रतिवर्ष पंद्रह परसेंट की बढ़ोतरी की जाएगी। ठीक है, अगला पॉइंट है, विधेयक में इस योजना के लिए पच्चीस सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। इस कानून की खास बात यह है कि यह <clears throat> है यह कि यदि किसी भी पात्र व्यक्ति को इस योजना का लाभ देने से इनकार किया जाता है तो वह अदालत का दरवाज़ा खटखटा सकता है। ठीक है, जुलाई 2023 में किस राज्य सरकार ने भारत का पहला गिग श्रमिक अधिकार विधेयक पेश किया? तो किया है राजस्थान सरकार ने। राजस्थान विधानसभा ने हाल ही में श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा लाभ प्रदान करने के उद्देश्य से एक महत्वपूर्ण विधेयक गिग श्रमिक विधेयक पारित किया है। विधेयक पारित माह जुलाई 2023 में। विधेयक पारित करता राज्य कौन है? राजस्थान। उद्देश्य क्या है इसका? गिग श्रमिकों के लिए सुरक्षा और लाभों की कमी को दूर करना, जिन्हें पहले ओला, उबर, स्विगी, जोमेटो और अमेजन जैसी कंपनियों के कर्मचारियों के बजाय साझेदार के रूप में वर्गीकृत किया गया था। प्रमुख विशेषताएँ क्या हैं? गिग श्रमिकों का पंजीकरण, सामाजिक सुरक्षा योजनाओं तक पहुँच, शिकायत निवारण तंत्र, प्लेटफॉर्म आधारित गिग श्रमिक कल्याण बोर्ड की स्थापना, प्लेटफॉर्म आधारित गिग वर्क्स फंड और कल्याण शुल्क। ठीक है, जुलाई 2023 में किसे पीछे छोड़ते हुए ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक भारत में किसी राज्य के दूसरे लम, दूसरे सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री बन गए? ठीक है, तो ये ज्योति बसु को पीछे छोड़ते हुए नवीन पटनायक दूसरे सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री बन गए। अब इसके बारे में देखते हैं। तेईस जुलाई 2023 को उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक तेईस वर्ष एक सौ उनतालीस दिनों के कार्यकाल के साथ भारत में किसी राज्य के दूसरे सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री बन गए हैं। उन्होंने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ज्योति बसु को पीछे छोड़ा, जो लगातार तेईस वर्ष एक सौ अड़तीस दिनों यानी इक्कीस जून उन्नीस सौ सतहत्तर से पाँच नवंबर 2000 तक मुख्यमंत्री रहे थे।
अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखते हैं। नवीन पटनायक 5 मार्च 2000 से अब तक लगातार उड़ीसा के मुख्यमंत्री बने हुए हैं। इनके पार्टी का नाम बीजू जनता दल है। ठीक है। भारत के किसी भी राज्य का सर्वाधिक लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड सिक्किम के मुख्यमंत्री, सिक्किम के पूर्व मुख्यमंत्री पवन चामलिंग के नाम है, जो लगातार 24 वर्ष एक सौ छियासठ दिनों यानी 12 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे से 26 मई 2019 तक सिक्किम के मुख्यमंत्री रहे हैं। जुलाई 2023 में किस राज्य को भारत का पहला construction innovation hub, construction innovation hub मिला? तो ये मिला केरल को। ठीक है। भारत का पहला construction innovation hub C I H स्थापना कोची और केरल में, कोची, कोची में हुई, केरल में। ठीक है, केरल राज्य में कोची में। उद्देश्य क्या है? हित, हितधारकों के बीच सहयोग, नवाचार और ज्ञान साझाकरण को बढ़ावा देने के लिए सस्ती और टिकाऊ भवन सुविधाओं में वृद्धि करना। सी आई एच के कार्यक्रम प्रबंधन के लिए उत्तरदायी केरल स्टार्टअप मिशन कुसुम कसुम। सी आई एच के लाभ, सी I H से लाभ, निर्माण से संबंधित विश्वव्यापी ज्ञान को मजबूत करने के, करने में मदद मिलेगी। निर्माण के दौरान लागत, गुणवत्ता और समय बद्धता आदि सुनिश्चित होगी। सहयोगी कौन कौन है? सहयोगी Habitat for Humanity, Humanity India, एक अमेरिकी गैर लाभकारी संगठन जो घर बनाता है और कम आय वाले परिवारों को आवास संबंधी सेवाएँ प्रदान करता है, के सहयोग से स्थापित। ठीक है। हाल ही में world cities culture forum W C C F में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर कौन बना? तो ये बना है बेंगलुरु। बेंगलुरु बना वर्ल्ड सिटीज़ कल्चर फोरम में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर। शामिल होने की तिथि 27 जुलाई 2023। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देखे हैं, देखते हैं। Bengaluru world cities culture forum W C C F में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर है। बेंगलुरु इस फोरम में शामिल होने वाला विश्व का इकतालीसवां शहर है। इसके पूर्व New York, London, Paris, Tokyo और दुबई जैसे विश्व के 40 शहर इस फोरम में शामिल हैं। ठीक है। World cities culture forum W C C F के बारे में देखते हैं। यह शहरों का एक वैश्विक नेटवर्क है जो भविष्य की समृद्धि में संस्कृति की भूमिका पता लगाने के अनुसंधान एवं बुद्धिमत्ता को साझा करता है। इसकी स्थापना 2012 में बारह में लंदन में लंदन के संस्कृति और रचनात्मक उद्योग के उप महापौर जस्टिस सिम्स सिम सिम्स द्वारा की गई थी।
जुलाई 2023 में जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 के अनुसार भारत का कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? तो यह है तमिलनाडु। ठीक है, निर्यात तैयारी सूचकांक 2022, निर्यात तैयारी सूचकांक के बारे में देखते हैं। निर्यात तैयारी सूचकांक एक व्यापक उपकरण है जो भारत में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के निर्यात तैयारियां, तैयारियों को मापता है। जारी तिथि 17 जुलाई 2023, जारीकर्ता नीति आयोग, संस्करण कौन सा है? तीसरा। स्तंभ क्या है? नीति, बिजनेस इकोसिस्टम, निर्यात पारिस्थितिकी तंत्र, निर्यात प्रदर्शन। उपस्तंभ 10, निर्यात संवर्धन नी-, संवर्धन नीति, संस्थागत रूपरेखा, ढांचा, व्यावसायिक वातावरण, आधारभूत संरचना, परिवहन संपर्क, निर्यात सुविधाएं, निर्यात विविधीकरण, व्यापार सं-, व्यापार, व्याप-, व्यापार समर्थन, अनुसंधान एवं विकास अवसर, अवसंरचना, विकास उन्मुखीकरण। राज्यों का प्रदर्शन देखते हैं। शीर्ष तटीय प्रदर्शक राज्य तमिलनाडु पहले नंबर पर, दूसरे महाराष्ट्र, तीसरे कर्नाटक, चौथे पर गुजरात। ठीक है, हिमालयी राज्यों का प्रदर्शन पहले पर उत्तराखंड, दूसरे पर हिमाचल प्रदेश, तीसरे मणिपुर और चौथे पर त्रिपुरा। भूमि से घिरे राज्यों का प्रदर्शन पहले पर हरियाणा, दूसरे पर तेलंगाना, तीसरे पर उत्तर प्रदेश, चौथे पंजाब। केंद्र शासित प्रदेश या छोटे राज्य पहले पर गोवा, दूसरे पर जम्मू और कश्मीर, तीसरे पर दिल्ली, चौथे पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ठीक है, मिस वर्ल्ड 2023 प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो ये किया जाएगा भारत में। ठीक है, मिस वर्ल्ड 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये भारत में किया गया। संभावित आयोजन मार्च 2024 में होगा। आयोजक देश मेजबान, आयोजक देश या मेजबान कौन करेगा? तो भारत करेगा। संस्करण कौन सा है? इकहत्तरवां संस्करण है। ठीक है, भारत द्वारा प्रतियोगिता की मेजबानी की जाएगी दूसरी, पहली बार उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी। भारत में प्रतियोगिता का आयोजन 27 वर्ष बाद हुआ। भारत की तरफ से प्रतिभागी होंगी वर्तमान Miss India World Sini Shetty, Miss India World Sini Shetty होंगी। ठीक है, भारत द्वारा प्रतियोगिता जीती गई छः बार।
भारत की ओर से विजेता रीता फारिया उन्नीस सौ छियासठ में, ऐश्वर्या राय उन्नीस सौ चौरानवे में, डायना हेडन उन्नीस सौ सत्तानवे में, युक्ता मुखी उन्नीस सौ निन्यानवे में, प्रियंका चोपड़ा दो हज़ार दो हज़ार में, मानुषी छिल्लर 2017 में। जून 2023 में भारत सरकार द्वारा मणिपुर हिंसा की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में एक जांच आयोग का गठन किया है? तो यह है अजय लांबा के अध्यक्षता में। मणिपुर हिंसा की जांच के लिए भारत सरकार द्वारा जांच आयोग का गठन, गठन तिथि 4 जून 2023 को, गठनकर्ता भारत सरकार ने किया, के किसके तहत किया? जांच आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बावन के तहत। आयोग संरचना तीन सदस्यीय, न्यायमूर्ति अजय लांबा इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है, हिमांशु शेखर दास इसके सदस्य हैं, आलोक प्रभाकर प्रभाकर इसके सदस्य हैं। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, ठीक है, न्यायमूर्ति अजय लांबा गुवाहाटी उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं। आयोग का मुख्यालय इम्फाल में होगा। अन्य कमेटी के बारे में देखते हैं। न्यायमूर्ति गीता मित्तल की अध्यक्षता में सुप्रीम कोर्ट तीन पूर्व महिला न्यायाधीशों की कमेटी गठित करने का आदेश दिया था। न्याय सदस्य के रूप में न्यायमूर्ति शालिनी पी जोशी और न्यायमूर्ति आशा मेनन ने कार्य किया। ठीक है, जून 2023 में किसके द्वारा भारत का पहला पुलिस ड्रोन यूनिट लॉन्च किया गया? तो ये किया गया ग्रेटर चेन्नई सिटी पुलिस के द्वारा। भारत का पहला पुलिस ड्रोन यूनिट लॉन्च किया गया। लॉन्च तिथि उनतीस जून 2023 को। लॉन्च करता ग्रेटर चेन्नई सिटी पुलिस। लागत आई इसकी तीन दशमलव छः करोड़। उद्देश्य क्या है? हवाई निगरानी एवं आपराधिक गतिविधियों का त्वरित पता लगाना। यूनिट में शामिल हैं बीस पुलिसकर्मी एवं तीन श्रेणियों के कुल नौ ड्रोन। ठीक है, जून 2023 में अमृत जनरेशन अभियान नए भारत के सपने का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया मेटा और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा। मेटा और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा। ठीक है, अमृत जनरेशन अभियान नए भारत के सपने, शुभारंभ तिथि 8 जून 2023, शुभारंभकर्ता मेटा और महिला बाल विकास मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से। उद्देश्य क्या है? 16 से 18 वर्ष की आयु के युवाओं को युवाओं को को भविष्य के लिए उनकी आकांक्षाओं और सपनों को इंस्टाग्राम और फेसबुक पर प्रदर्शित करने के लिए प्रोत्साहित करना।
अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखते हैं। अभियान में भाग लेने के लिए पात्रता मापदंड और दिशा निर्देशों का पूरा विवरण महिला एवं बाल विकास में विकास के फेसबुक जीपीए पेज और सोशल मीडिया हैंडल पर उपलब्ध है। अभियान में भागीदारी के लिए अमृत जनरेशन का उपयोग करते हुए इंस्टाग्राम या फेसबुक पर अपनी आकांक्षाओं को प्रदर्शित करते हुए केवल एक रील बनाने की आवश्यकता है। इस अभियान के तहत 50 प्रविष्टियों का चयन किया जाएगा और उन्हें उन्हें मार्गदर्शन प्रदान किया जाएगा। ठीक है। जून 2023 में घोषित mission on advanced and high impact research MAHIR के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इसे विद्युत क्षेत्र में उभरती प्रौद्योगिकियों का लाभ लेने के लिए शुरू किया जाएगा। इसे ऊर्जा मंत्रालय, नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय और केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के वित्तीय संसाधनों को पुल करके वित्त पोषित किया जाएगा। इस मिशन की अवधि 2023 से 2027-28 तक है। सभी कथन इसमें सही है, ठीक है। अब इसके बारे में देखते हैं। Mission on and mission on advance and high impact research MAHIR, इसके संदर्भ में हाल ही में विद्युत क्षेत्र में उभरती प्रौद्योगिकियों का लाभ उठाने के लिए इस मिशन को शुरू करने की घोषणा की गई। घोषणा तिथि सात जून 2023 को की गई। घोषणाकर्ता केंद्रीय विद्युत एवं नवीनकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने किया। मिशन शुरू किया जाएगा विद्युत मंत्रालय एवं नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से। वित्त पोषण ऊर्जा मंत्रालय, नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के वित्तीय संसाधनों को पुल करके। अतिरिक्त धन की आवश्यकता भारत सरकार के बजटीय संसाधनों से जुटाई जाएगी। मिशन अवधि 2023 से 2027-28 तक पाँच वर्ष की प्रारंभिक अवधि के लिए। उद्देश्य क्या है इसका? उभरती प्रौद्योगिकियों और भविष्य की प्रासंगिकता के क्षेत्रों की पहचान करना और प्रासंगिक प्रौद्योगिकियों के स्वदेशी विकास को शुरू करना। सामूहिक विचार मंथन, सहक्रियात्मक प्रौद्योगिकी विकास और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के लिए विद्युत क्षेत्र के हितधारकों को मंच प्रदान करना। स्वदेशी प्रौद्योगिकी विशेष रूप से भारतीय स्टार्टअप द्वारा विकसित की पायलट परियोजनाओं और उनके व्यवसायीकरण का समर्थन करना।
उन्नत प्रौद्योगिकियों के अनुसंधान और विकास में तेजी लाने के लिए विदेशी गठजोड़ एवं द्विपक्षीय या बहुपक्षीय सहयोग के माध्यम से उन्नत प्रौद्योगिकी हस्तांतरण की सुविधा प्रदान करना। देश के विद्युत क्षेत्र में जीवंत और नवोन्मेषी पारिस्थितिकी तंत्र बनाना। विद्युत प्रणाली से संबंधित प्रौद्योगिकियों और अनुप्रयोगों के विकास में अपने देश को अग्रणी देशों में शामिल करना। अनुसंधान अनुसंधान के लिए चयनित क्षेत्र। पहला है लिथियम आयन स्टोरेज बैटरी के विकल्प। दूसरा है भारतीय खाना पकाने के तरीकों के अनुरूप इलेक्ट्रिक कुकर पैन को संशोधित करना। तीसरा है गतिशीलता के लिए ग्रीन हाइड्रोजन उच्च दक्षता ईंधन क्षेत्र। चौथा है कार्बन अवशोषण। पांचवा है भूतापीय ऊर्जा। छठा है ठोस अवस्था प्रशीतन। सातवां है ईवी बैटरी के लिए नैनो तकनीक। आठवां है स्वदेशी C R G O cold rolled grain oriented तकनीक। मिशन की संरचना, दो स्तरीय संरचना, एक तकनीक कार्यक्षेत्र समिति और एक शीर्ष समिति। तकनीक कार्यक्षेत्र समिति अध्यक्षता कौन करेगा? केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण के अध्यक्ष द्वारा। कार्य क्या है इसका? विश्व स्तर पर अनुसंधान के चल रहे और उभरते क्षेत्रों का सर्वेक्षण और पहचान करना और शीर्ष समिति का समिति को सिफारिश देना। उन संभावित तकनीकों की भी पहचान करना जिन पर मिशन के तहत विकास के लिए विचार किया जा सकता है। शीर्ष समिति अध्यक्षता कौन करेगा? केंद्रीय विद्युत एवं नवीन नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री द्वारा। कार्य क्या है? विकसित किए जाने वाली प्रौद्योगिकी और उत्पादों पर विचार विमर्श करना और अनुसंधान प्रस्तावों को मंजूरी देना। पहला, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग पर कार्य करना। दूसरा है सभी अनुसंधान प्रस्तावों परियोजनाओं को अंतिम अनुमोदन प्रदान करना। जून 2023 में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए की स्थायी समिति की आठवीं बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये किया गया नई दिल्ली में। ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए की अस्थायी समिति का समिति की आठवीं बैठक आयोजन तिथि 6 जून 2023 को आयोजन स्थल नई दिल्ली में हुआ। अध्यक्षता केंद्रीय विद्युत एवं नवीन नवीन एवं नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह द्वारा। ठीक है। सह अध्यक्षता किसने की? फ्रांस द्वारा। ठीक है। इस बैठक में आईएसए सदस्य देशों ने आईएसए की प्रदर्शन परियोजनाओं, आईएसए सौर प्रौद्योगिकी अनुप्रयोग संसाधन केंद्र S T A R C, I S A solar X startup challenge, I S A solar वित्त सुविधा, आईएसए अस्थायी समिति की नौवीं बैठक और आईएसए असेंबली के छठे सत्र के लिए तैयारियों पर विचार विमर्श किया गया।
जून 2023 में जारी N I R F India ranking 2023 के अनुसार किस शिक्षण संस्थान ने समग्र श्रेणी में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो किया है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास द्वारा। ठीक है, N I R F India ranking 2023 के बारे में देखते हैं। जारी तिथि पाँच जून 2023 में, जारीकर्ता डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह, शिक्षा एवं विदेश राज्य मंत्री। संस्करण कौन था? आठवां संस्करण था। ठीक है, प्रथम संस्करण कब हुआ? 2016 में। रैंकिंग परिणाम देखते हैं। समग्र श्रेणी में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मद्रास, दूसरे नंबर पर भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु, तीसरे में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी दिल्ली है। ठीक है, विश्वविद्यालय श्रेणी में देखते हैं। भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु, कॉलेज श्रेणी में Miranda House Delhi, Miranda House Delhi. शोध संस्थान श्रेणी में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु, भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु। इंजीनियरिंग श्रेणी भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास। प्रबंधन श्रेणी में आईआईएम अहमदाबाद। ठीक है, चिकित्सा श्रेणी में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स नई दिल्ली। ठीक है, फार्मेसी श्रेणी में national institute for pharmaceutical education and research Hyderabad. Dental श्रेणी में Saveetha institute of medical and technical sciences Chennai. विधि श्रेणी में national law school of India university Bengaluru. वास्तुकला एवं नियोजन श्रेणी आईआईटी रुड़की। कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र श्रेणी भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली। नवाचार श्रेणी में आईआईटी कानपुर को मिला। ठीक है, जून 2023 में पहले राष्ट्रीय प्रशिक्षण सम्मेलन नेशनल ट्रेनिंग कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन किसने किया? तो किया नरेंद्र मोदी ने। ठीक है, पहले राष्ट्रीय प्रशिक्षण सम्मेलन का उद्घाटन, उद्घाटन तिथि 11 जून 2023 को। उद्घाटनकर्ता नरेंद्र मोदी, भारत के प्रधानमंत्री। उद्घाटन स्थल अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी और सम्मेलन केंद्र प्रगति मैदान नई दिल्ली। उद्देश्य क्या है? देश भर में प्रशासकीय सेवा प्रशिक्षण संस्थानों के बीच सहयोग को बढ़ावा देने और प्रशासनिक अधिकारियों के लिए प्रशिक्षण अवसंरचना को मजबूत करना।
भागीदार केंद्रीय प्रशिक्षण संस्थान, राज्य प्रशासनिक शिक्षण संस्थान, क्षेत्रीय और मंडल प्रशिक्षण संस्थान तथा अनुसंधान अनुसंधान संस्थान सहित प्रशिक्षण संस्थान के 1500 से अधिक प्रतिनिधि विशेष दो तक विकसित भारत की संकल्पना की गई है। ठीक है। जून 2023 में श्री वेंकटेश्वर स्वामी मंदिर का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो ये किया गया जम्मू में। ठीक है। श्री वेंकटेश्वर स्वामी मंदिर का उद्घाटन उद्घाटन तिथि 8 जून 2023 को, उद्घाटन स्थल जम्मू, उद्घाटनकर्ता केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह एवं केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने किया। निर्माण तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम टीटीडी द्वारा। ठीक है, किसने निर्माण किया? तिरुमाला तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम टीटीडी द्वारा। महत्वपूर्ण बिंदु के बारे में देखें, यह मंदिर जम्मू कश्मीर में पहला और देश का छठा मंदिर है जो जम्मू को भारत के शीर्ष धार्मिक पर्यटन स्थल बनाने का मार्ग प्रशस्त करता है। जून 2023 में भारत सरकार ने किस राज्य के लिए राज्यपाल की अध्यक्षता में एक शांति समिति का गठन किया? तो ये मणिपुर मणिपुर राज्य के लिए किया। मणिपुर के लिए शांति समिति गठन समिति का गठन गठन माह जून 2023 में गठनकर्ता भारत सरकार, अध्यक्ष कौन है? मणिपुर के राज्यपाल अनुसुईया उइके। सदस्य कौन है? मुख्यमंत्री, राज्य सरकार के कुछ मंत्री, सांसद, विधायक और विभिन्न राजनीतिक दलों के नेता। महत्वपूर्ण बिंदु, समिति में पूर्व सिविल सेवक, शिक्षाविद, साहित्यकार, कलाकार, सामाजिक कार्यकर्ता और विभिन्न जातीय समूहों के प्रतिनिधि भी शामिल हैं। समिति का अधिकार क्षेत्र राज्य के विभिन्न जातीय समूहों के बीच शांति प्रक्रिया को सुगम बनाना होगा, जिसमें शांतिपूर्ण वार्ता और विशेष विरोधी पक्षों समूहों के के बीच बातचीत शामिल है। ठीक है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नवनिर्मित संसद भवन को राष्ट्र को कब समर्पित किया? तो ये किया 28 मई 2023 को। ठीक है, अब नवनिर्मित संसद भवन के बारे में देखते हैं। राष्ट्र को समर्पित हुआ 28 मई 2023 को। उद्घाटनकर्ता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। निर्माण किस कौन सी कंपनी ने बनाया? सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड ने बनाया। ठीक है, बैठने की क्षमता कितनी है? बारह सौ चौबीस सांसद, लोकसभा के आठ सौ अट्ठासी और राज्यसभा के तीन सौ चौरासी। क्षेत्रफल कितना है? चौंसठ हज़ार पाँच सौ मीटर स्क्वायर। चार मंजिला इमारत है जो कि। लागत कितनी लगी? नौ सौ सत्तर करोड़ रुपए। शिलान्यास किसने किया? दस दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था शिलान्यास। वास्तुकार कौन है? बिमल हसमुख हसमुख पटेल। उद्घाटन के दौरान जारी टिकट, जारी डाक टिकट पचहत्तर रुपये का स्मारक एवं डाक टिकट जारी किया गया पचहत्तर रुपये का, ठीक है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखते हैं। पुराने संसद भवन की आधारशिला बारह फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस को को द ड्यूक ऑफ कनाट ने रखी थी। द ड्यूक ऑफ कनाट ने रखी थी। इसका उद्घाटन तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन ने अट्ठारह जनवरी दो, अट्ठारह जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को किया था पुराने संसद भवन का, ठीक है। जून 2023 में पाँचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23 का अनावरण किया गया। इस संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, बड़े राज्यों को श्रेणी में केरल ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया। दूसरा, छोटे राज्यों में मणिपुर ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया। और तीसरा है, केंद्र शासित प्रदेशों में जम्मू कश्मीर जम्मू और कश्मीर ने पहला स्थान प्राप्त किया। तो इसमें पहला और तीसरा सही है, ठीक है, दूसरा इसमें गलत है। पांचवा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23 अनावरण तिथि सात जून 2023 विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के अवसर पर। अनावरणकर्ता डॉक्टर मनसुख मांडविया केंद्रीय एवं केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री हैं, जो कि संस्करण कौन था, कौन सा है? पांचवा। प्रथम संस्करण 2018-19 में हुआ। जारीकर्ता भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण एफ एस एस ए आई। मापदंड छः मापदंड हैं। पहला है मानव संसाधन एवं संस्थागत आंकड़े, दूसरा अनुपालन, तीसरा खाद्य प्रशिक्षण बुनियादी ढांचा एवं निगरानी, चौथा है प्रशिक्षण एवं क्षमता निर्माण, पांचवा उपभोक्ता सशक्तिकरण, छठवां है राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक में सुधार। उद्देश्य उद्देश्य है इसका कि देश में खाद्य सुरक्षा पारिस्थितिकी तंत्र में प्रतिस्पर्धी और सकारात्मक बदलाव लाना। प्रदर्शन बड़े राज्यों की श्रेणी में कुल बीस राज्य, ठीक है, बड़े राज्यों की श्रेणी में कुल बीस राज्य हैं। पहला नंबर है केरल, दूसरा पंजाब, तीसरा तमिलनाडु, ठीक है। छोटे राज्यों की श्रेणी में कुल आठ राज्य, पहला गोवा, दूसरा मणिपुर, तीसरा सिक्किम। केंद्र शासित एवं केंद्र शासित प्रदेशों में कुल आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। पहला जम्मू कश्मीर, दूसरा है दिल्ली, तीसरा है चंडीगढ़। ये पहला, दूसरा, तीसरा खाली ध्यान रखो, बाकी और कुछ नहीं। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, इस अवसर पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने जिल, जिलों के लिए ईट राइट चैलेंज को दूसरे चरण के विजेताओं को भी सम्मानित किया। भाग लेने वाले 260 जिलों में से 31 ने सफलतापूर्वक 75 परसेंट या उससे अधिक अंक प्राप्त किए। असाधारण परिणाम वाले अधिकांश जिले उल्लेखनीय रूप से तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र के हैं। मई 2023 में व्यसन व्यसन मुक्त अमृतकाल अभियान का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा, ठीक है। व्यसन मुक्त अमृतकाल अभियान शुभारंभ तिथि इकतीस मई 2023 विश्व तंबाकू दिवस के अवसर पर शुभारंभकर्ता राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा, ठीक है। उद्देश्य क्या है इसका? स्वस्थ और व्यसन नशा मुक्त भारत को बढ़ावा देना, बच्चों बच्चों के बीच तंबाकू और नशीली दवाओं की लत की गंभीर समस्या का समाधान करना। मई 2023 में किस राज्य में स्थित भारत के सबसे लंबे स्काई वॉक ब्रिज का उद्घाटन किया गया? तो ये तमिलनाडु में किया गया। कहाँ किया गया? तमिलनाडु में किया गया। भारत का सबसे लंबा स्काई वॉच ब्रिज उद्घाटन तिथि 16 मई 2023, उद्घाटनकर्ता तमिलनाडु के मुख्यमंत्री यम के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन। ब्रिज की अवस्थिति टी नगर चेन्नई में है, ठीक है, टी नगर चेन्नई में। ब्रिज ब्रिज की कनेक्टिविटी मम्मालम रेलवे स्टेशन और टी नगर बस टर्मिनल। ब्रिज की लंबाई 570 मीटर, ब्रिज की चौड़ाई 4.2 मीटर। मई 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नवोन्मेष एकीकरण और सिटी 2.0 को बनाए रखने के लिए सिटी इन्वेस्टमेंट को मंजूरी दी है। सिटी 2.0 सिटी 2.0 कार्यक्रम की निर्धारित अवधि है 2023 से 27 तक। सिटी 2.0 के कार्यक्रम के बारे में देखते हैं। इस कार्यक्रम में शहर स्तर पर एकीकृत अपशिष्ट प्रबंधन, राज्य स्तर पर जलवायु उन्मुख सुधार कार्यों और राष्ट्रीय स्तर पर संस्थागत मजबूती तथा ज्ञान पर विशेष ध्यान देते हुए चक्रीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए प्रतिस्पर्धात्मक रूप से चयनित परियोजनाओं का समर्थन करने की परिकल्पना की गई है। ठीक है, सिटी 2.0 का full form city investment to innovate integrate and sustain 2.0। मंजूरी प्रदाता केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा मंजूरी दी गई। ठीक है, प्रारंभकर्ता आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय M O H U A, French development agency A F D, K F W यूरोपीय संघ।
ठीक है, यूरोपीय संघ ई यू एवं शहरी राष्ट्र एवं राष्ट्रीय शहरी कार्य संस्थान एन आई यू ए। ठीक है, मंजूरी तिथि इकतीस मई 2023, कार्यक्रम की अवधि 2023 से 27, चार साल के लिए। उद्देश्य क्या है? सिटीज़ 1.0 के अनुभव और सफलताओं का लाभ उठाना और इनका विस्तार करना। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में सिटीज़ 1.0 को M O H U A, A F D E U, N I A U द्वारा संयुक्त रूप से 2018 में लॉन्च किया गया था। मई 2023 में भारत के किस राज्य को पहला पूर्ण रूप से ई शासित राज्य घोषित किया गया? तो ये किया गया केरल को। ठीक है, मई 2023 में भारत के किस राज्य को पूर्ण रूप से ई शासित ई शासित राज्य घोषित किया गया? तो केरल को किया गया। ठीक है, अब इसके बारे में देखते हैं। भारत का पहला ई शासित राज्य कौन सा है? तो केरल है। 25 मई 2023 को किया गया घोषणा तिथि। घोषित घोषित राज्य केरल है। घोषणाकर्ता पिनरई विजयन केरल के मुख्यमंत्री ने किया। ठीक है, घोषणा स्थल तिरुवनंतपुरम में टोटल ई गवर्नेंस केरल के द्वारा केरल कार्यक्रम के दौरान। ठीक है, मई 2023 में भारत मई 2023 में भारत के केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने किस स्थान पर सतत भूमि प्रबंधन के लिए उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया? तो ये किया देहरादून में। ठीक है, कहाँ किया? देहरादून में। सतत भूमि प्रबंधन के लिए उत्कृष्टता केंद्र को एस एल एम। पृष्ठभूमि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 9 सितंबर 2019 को United Nation Convention to Combat Desertification U N C C D की चौदहवें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज सी ओ पी दो हज़ार सी ओ पी चौदह के दौरान सतत भूमि प्रबंधन के लिए उत्कृष्टता केंद्र C O E S L M के स्थापना की घोषणा की गई थी। उद्घाटन तिथि 20 मई 2023। उद्घाटनकर्ता भूपेंद्र यादव। स्थापना स्थल देहरादून में भारतीय वानिकी अनुसंधान और शिक्षा परिषद आई सी एफ आर ई में। उद्देश्य क्या है? भूमि उद्देश्य क्या है? पहला है भूमि संरक्षण का आकलन, दूसरा एस डी जी के अनुरूप टिकाऊ भूमि प्रबंधन ढांचे पर क्षमता निर्माण, तीसरा है यू एन सी सी डी द्वारा उल्लिखित भूमि आधारित संकेतों के मूल्यांकन, निगरानी और रिपोर्टिंग को मजबूत करना। मई 2023 में भारत के किस राज्य में सात धार्मिक स्थलों को जोड़ने के लिए नदी आधारित धार्मिक पर्यटन सर्किट के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया? तो ये किया गया असम में। ठीक है, कहाँ किया गया? असम में।
नदी नदी आधारित धार्मिक पर्यटन सर्किट, समझौता तिथि 19 मई 2023। पर्यटन सर्किट का विकास ब्रह्मपुत्र नदी पर, समझौताकर्ता राज्य असम, समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण I W A I, Sagarmala development company limited S D C L, Assam पर्यटन विकास निगम लिमिटेड ए टी डी सी और अंतर्देशीय जल परिवहन निदेशालय डी I W T के मध्य किसे जोड़ेगी? यह सागरमाला परियोजना गुवाहाटी में स्थित कामाख्या, पांडुनाथ, अश्वक्लांता, डोल गोविंदा, उमानंदा, चक्रेश्वर और अवनी अवनी अवनीयति सत्रह नाम के ऐतिहासिक मंदिरों को एक साथ जोड़ेगी। लागत इसकी कितना है? इस परियोजना को सागरमाला कार्यक्रम के तहत 40 से 45 करोड़ की लागत से विकसित किया जाएगा। एस डी सी एल और I W A I संयुक्त रूप से परियोजना का लागत का लगभग पचपन परसेंट योगदान देंगे, शेष ए टी डी सी द्वारा किया जा, दिया जाएगा। मई 2023 में किस राज्य में राज्य में केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र सिंह यादव ने पश्मीना प्रमाण केंद्र का उद्घाटन किया? पश्मीना प्रमाण केंद्र का उद्घाटन किया, ठीक है। तो ये कहाँ किया? ये किया उत्तराखंड में, ठीक है। अब पश्मीना प्रमाण केंद्र का उद्घाटन किया गया, इसके बारे में देखते हैं। उद्घाटन माह मई 2023 में, उद्घाटनकर्ता भूपेंद्र यादव, केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु मंत्री, जलवायु परिवर्तन मंत्री। उद्घाटन स्थल भारतीय वन्य जीव संस्थान देहरादून उत्तराखंड में किया गया, ठीक है। उद्देश्य क्या है इसका? तो उद्देश्य है पश्मीना व्यापार को सुव्यवस्थित करना और संबंधित निर्माताओं, निर्यातकों, व्यापारियों को किसी भी प्रतिबंधित फाइबर से मुक्त वास्तविक पश्मीना उत्पाद को प्रमाणित करने के लिए वन स्टॉप प्रशिक्षण सुविधा प्रदान करना। लाभ किसको होगा? सार्वजनिक निजी भागीदारी मॉडल के आधार पर प्रमाणिक पश्मीना उत्पादों के प्रमाणन को सुव्यवस्थित करेगी। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भारतीय पश्मीना में विश्वास को बढ़ावा देगी। मई 2023 में हेलीकॉप्टरों के लिए एशिया का पहला परफॉर्मेंस बेस्ड नेविगेशन प्रदर्शन किस देश में किया गया? तो ये किया गया भारत में, ठीक है। कहाँ किया गया? भारत में। हेलीकॉप्टरों के लिए एशिया का पहला परफॉर्मेंस बेस्ड नेविगेशन का प्रदर्शन प्रदर्शन तिथि इकतीस मई 2000 के बीच, जुहू से पुणे के बीच, जुहू से पुणे के बीच। आयोजक देश कौन है? तो है भारत, ठीक है।
अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखते हैं। जुहू से पुणे की उड़ान से गगन उपग्रह प्रौद्योगिकी का उपयोग किया, जो सटीकता को बढ़ाने के साथ साथ उच्च गुणवत्ता वाले हवाई यातायात प्रबंधन की अनुमति देता है। Gagan GPS GPS aided geo azimuthal navigation प्रणाली को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो और भारतीय विमानपत्तन पत्तन प्राधिकरण एएआई द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। मई 2023 में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण एफएसएसआई के लिए राष्ट्रीय प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो ये किया गया गाजियाबाद में, ठीक है। अब इसके बारे में देखते हैं। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण एफएसएसआई के लिए राष्ट्रीय प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन उद्घाटन तिथि इकतीस मई 2023 को। उद्घाटनकर्ता डॉक्टर मनसुख मांडविया, केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री। उद्घाटन स्थल गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश। उद्देश्य क्या है? खाद्य सुरक्षा और मानकों के क्षेत्र में निर्देश, कार्य अभ्यास और शिक्षण प्रदान करना। हाल ही में चलने के अधिकार राइट टू वॉक को लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है पंजाब, ठीक है। कौन सा बना है? पंजाब। चलने के अधिकार को लागू करने वाला पहला राज्य, लागू करने वाला राज्य कौन है? पंजाब। पंजाब द्वारा इस प्रयास, इस हेतु किया, पंजाब द्वारा इस हेतु किया गया प्रयास। पंजाब के भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण सहित सभी सड़क स्वामित्व एजेंसियों के लिए सड़कों के सभी विस्तार और नए निर्माण में साइकिल ट्रैक प्रदान करना अनिवार्य किया गया है, ठीक है। विशेष में क्या है? पंजाब सरकार द्वारा पैदल चलने वालों और साइकिल चालकों की दुर्घटना व मौतों की संख्या को नियंत्रित किया जा सकेगा। मई 2023 में कौन सा राज्य महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार गारंटी मनरेगाज के अंतर्गत श्रमिकों के लिए कल्याण कोष शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो ये कौन सा राज्य है? यह केरल, ठीक है। अब इसके बारे में देखते हैं मनरेगा के बारे में। मनरेगाज के तहत श्रमिकों के लिए कल्याण कोष शुरू करने वाला पहला भारतीय राज्य तो कब बना? पंद्रह मई 2023 को। कल्याण कोष शुरू करने वाला राज्य कौन है? तो केरल है। कल्याण कोष का गठन कब किया गया? केरल रोजगार गारंटी श्रमिक कल्याण कोष अधिनियम 2021 के तहत किया गया। कल्याण कोष की विशेषताएँ क्या हैं? साठ वर्ष की आयु पूरी करने वाले श्रमिक पेंशन के हकदार होंगे। पात्र को चिकित्सा, उपचार, शिक्षा, विवाह के लिए वित्तीय सहायता व अन्य लाभ मिल सकेगा। श्रमिकों को कोष में योगदान के रूप में पचास रुपये की मासिक राशि का भुगतान करने की आवश्यकता है और सरकार भी इतनी ही राशि योगदान करेगी।
सदस्यता के लिए पात्रता 18 से 55 वर्ष की आयु के बीच होना और आवेदन के वर्ष कम से कम 20 दिनों के लिए अकुशल कार्य में शामिल होना शामिल होना शामिल है। ठीक है? राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम और nuclear power corporation of India limited और द्वारा संयुक्त उद्यम के अंतर्गत कितने न्यूक्लियर पावर प्लांट स्थापित किए जाएँगे? तो ये किए जाएँगे दो। ठीक है? न्यूक्लियर पावर प्लांट की स्थापना हेतु समझौता हस्ताक्षर, समझौते की तिथि एक मई 2023 को हस्ताक्षर एनटीपीसी एवं एनपीसीआईएल एनटीपीसी एवं एनपीसीआईएल स्थापित किए जाने वाले परमाणु संयंत्रों की संख्या दो। प्रकार प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर क्षमता है दो गुणे सात सौ चुटका मध्य प्रदेश में। ठीक है? और चार गुणे सात सौ माही बांसवाड़ा राजस्थान में। कर्नाटक विधानसभा 2023 की किस पार्टी को सर्वाधिक सीटें प्राप्त हुई? तो ये इंडियन नेशनल कांग्रेस को प्राप्त हुई। इंडियन नेशनल कांग्रेस को। कर्नाटक 2000 कर्नाटक विधानसभा 2023 के बारे में देखते हैं। मतदान तिथि 10 मई 2023 को, मतगणना तिथि 13 मई 2023 को, कुल विधानसभा सीट 224, बहुमत के लिए आवश्यक सीट 113, सर्वाधिक सीट प्राप्त करने वाली पार्टी कांग्रेस 135। ठीक है, मुख्यमंत्री कौन बने? सिद्धारमैया कांग्रेस के। उप मुख्यमंत्री कौन बने? डी के शिवकुमार कांग्रेस से। ठीक है, अन्य पार्टियों द्वारा प्राप्त सीटों की संख्या कांग्रेस 135, मत का प्रतिशत बयालीस दशमलव नौ परसेंट, बीजेपी छियासठ सीट प्राप्त की, छत्तीस परसेंट वोट मिला, और जेडीएस उन्नीस सीट प्राप्त करके तेरह दशमलव तेरह परसेंट तीन परसेंट। ठीक है, और स्वतंत्र निर्दलीय यानी दो सीट। ठीक है, अप्रैल 2023 में सौराष्ट्र तमिल संगमम का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये किया गया गुजरात में। ठीक है, सौराष्ट्र तमिल संगमम आयोजन अवधि 17 से 26 अप्रैल 2023, आयोजन स्थल गुजरात, सोमनाथ द्वारा स्टैचू ऑफ यूनिटी। महत्वपूर्ण बिंदु, इस कार्यक्रम ने एक भारत श्रेष्ठ भारत की एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना को बढ़ावा दिया। कई सदी पूर्व बड़ी संख्या में लोग सौराष्ट्र क्षेत्र से तमिलनाडु चले गए थे। इसे देखते हुए सौराष्ट्र तमिल संगमम ने सौराष्ट्र के तमिलों को अपनी जड़ों के साथ फिर से जुड़ने का एक अवसर प्रदान किया है। इस संगम इस संगम में तीन हज़ार से अधिक सौराष्ट्र के तमिल एक विशेष ट्रेन से सोमनाथ आए। इस संगम में तीन हज़ार से अधिक सौराष्ट्र के तमिल एक विशेष ट्रेन से सोमनाथ आए।
अप्रैल 2023 में केंद्रीय एवं गृह गृह केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का शुभारंभ कहाँ पर किया? तो ये किया किबिथू अरुणाचल प्रदेश में, किबिथू अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का शुभारंभ कहाँ किया गया? शुभारंभ तिथि 10 अप्रैल 2023 को किया गया। शुभारंभकर्ता केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने किया। शुभारंभ स्थल किबिथू में किया, अरुणाचल प्रदेश का सीमावर्ती गांव है। योजना अवधि 2022-23 से 2025-26 तक। योजना परि परिव्यय लगा तो अड़तालीस सौ करोड़ रुपए लगा। ठीक है, योजना के लक्ष्य सीमावर्ती गांव में मूलभूत सुविधाओं को पहुंचाना, रोजगार की व्यवस्था करके वहां से पलायन को रोकना, सीमावर्ती गांवों में मूलभूत इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना। मुख्य प्रमुख बिंदु, इस योजना के तहत अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में उत्तरी सीमा से सटे उत्तरी सीमा से सटे उन्नीस जिलों के छियालीस ब्लॉकों में के उनतीस सौ सड़सठ गाँवों का व्यापक विकास किया जाएगा। इस योजना के पहले चरण में ग्यारह जिलों ग्यारह जिलों के अट्ठाईस ब्लॉक से चौदह सौ इक्यावन गाँवों को शामिल किया गया है। अप्रैल 2023 में भारत निर्वाचन आयोग ने किस दल को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्राप्त किया प्रदान किया है? ठीक है, तो ये किया है आम आदमी पार्टी को। आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय दल का दर्जा मिला है। दर्जा प्रदान तिथि 10 अप्रैल 2023 को। दर्जा प्रदान करता भारत निर्वाचन आयोग ने प्रदान किया। नया राष्ट्रीय दल आम आदमी पार्टी बना है। वर्तमान में राष्ट्रीय दल दर्जा की प्राप्त पार्टियां, वर्तमान में राष्ट्रीय दल दर्जा प्राप्त पार्टियां पहले नंबर पर है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी, दूसरे पर भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, तीसरे बहुजन समाज पार्टी बीएसपी। ठीक है, चौथे भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी सीपीआईएम, पांचवें नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी, छठे पर आम आदमी पार्टी आप। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखते हैं। भारत निर्वाचन आयोग ने अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस एआईटीएमसी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई तथा राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी से राष्ट्रीय दल का दर्जा वापस ले लिया है। राष्ट्रीय दल दर्जा के लिए मानदंड, यदि कोई दल लोकसभा अथवा विधानसभा के आम चुनाव में चार या चार या अधिक राज्यों में वैध मतों का छः प्रतिशत मत प्राप्त करता है तथा उस इसके साथ वह किसी राज्य या राज्यों से लोकसभा में चार चार सीटें प्राप्त करता है या फिर यदि कोई दल लोकसभा में दो प्रतिशत सीटों पर विजय प्राप्त करता है तथा ये सीटें उसे कम से कम तीन राज्यों से प्राप्त हुई हों, या फिर यदि कोई यदि कोई दल कम से कम चार राज्यों में राज्य स्तरीय दल राज्य स्तरीय दल का दर्जा प्राप्त करता है। ठीक है। अप्रैल 2023 में जारी किए गए राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक इक्कीस बाईस में शीर्ष स्थान शीर्ष स्थान किस राज्य ने प्राप्त किया? तो ये किया कर्नाटक ने। राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 परिचय। यह सूचकांक ऊर्जा दक्षता ब्यूरो बीई द्वारा alliance for energy efficient economy के सहयोग से विकसित किया गया। इस सूचकांक में वित्त वर्ष वित्त वर्ष 2020-21 व 21-22 के लिए ऊर्जा दक्षता कार्यान्वयन में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की वार्षिक प्रगति का आकलन पेश किया गया है। जारी तिथि दस अप्रैल 2023। जारीकर्ता विद्युत मंत्रालय भारत सरकार द्वारा। वर्तमान संस्करण चतुर्थ, प्रथम संस्करण 2018 में किया गया। शीर्ष स्थान प्राप्तकर्ता कर्नाटक। सूचकांक में राज्यों का प्रदर्शन। फ्रंट रनर साठ से अधिक श्रेणी अंक राज्य। फ्रंट रनर साठ से अधिक अंक कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, केरल, राजस्थान और तेलंगाना के हैं। ठीक है, अचीवर में आ गया पचास से साठ अंक असम, हरियाणा, महाराष्ट्र, पंजाब। ठीक है, कंटेंडर तीस से उनचास दशमलव पाँच चंडीगढ़, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गुजरात, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा एवं उत्तर प्रदेश। एस्पेरियंट एस्पेरेंट तीस से कम तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, गोवा, जम्मू कश्मीर, दादरा नगर हवेली, दादरा और नगर हवेली एवं दमन और दीव, पुदुचेरी, त्रिपुरा, सिक्किम, मेघालय, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, लक्षद्वीप, लद्दाख। उत्तर प्रदेश की उनचास अंक, उत्तर प्रदेश ने उनचास अंक प्राप्त किया है तथा यह कंटेंडर श्रेणी में है। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश ने अपने प्र, अपने प्रदर्शन में सर्वाधिक सुधार प्रदर्शित किया है। अप्रैल 2023 में इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2023 जारी की गई। इस रिपोर्ट में बड़े राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान किस राज्य ने प्राप्त किया है? ठीक है, अप्रैल 2023 में इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2023 जारी की गई। इस रिपोर्ट में बड़े राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान किस राज्य ने प्राप्त किया है? तो ये किया है कर्नाटक। ठीक है, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2023 के बारे में देखें, इस रिपोर्ट के माध्यम से भारतीय राज्यों को न्याय तक उनकी पहुँच की क्षमता के अनुसार रैंक प्रदान की जाती है। जारी तिथि 4 अप्रैल 2023 को। जारी करता Tata Trust Centre for Social Justice Common Cause और कॉमनवेल्थ ह्यूमन राइट इनिशिएटिव के सहयोग से। संस्करण कौन सा है? तृतीय। प्रथम संस्करण 2019 में संकेतकों की संख्या 102। रिपोर्ट में राज्यों की श्रेणी पहले बड़े एवं मध्यम आकार के के राज्य कुल अठारह राज्य, दूसरा छोटे राज्यों कुल सात राज्य। बड़े राज्यों में शीर्ष स्थान प्राप्त करता कर्नाटक छः दशमलव थ्री एट अंक। बड़े बड़े राज्यों में अंतिम स्थान प्राप्त करता अंक उत्तर प्रदेश के तीन दशमलव सात आठ अंक। बड़े राज्यों में शीर्ष तीन राज्य, पहला कर्नाटक, दूसरा तमिलनाडु, तीसरा तेलंगाना। बड़े राज्यों में अंतिम तीन राज्य, सोलहवें नंबर पर बिहार, सत्रहवें पर पश्चिम बंगाल, अठारहवें पर उत्तर प्रदेश। छोटे राज्यों की श्रेणी में शीर्ष शीर्ष स्थान प्राप्त करता सिक्किम पाँच अंक प्राप्त किया। छोटे राज्यों की श्रेणी में अंतिम स्थान प्राप्त करता गोवा तीन दशमलव फोर टू परसेंट टू अंक, गोवा तीन दशमलव फोर टू अंक। मार्च 2023 में जारी नागालैंड विधानसभा चुनाव परिणामों में सबसे अधिक सीटें किस दल ने प्राप्त की? तो ये की National Democratic Progressive Party, National Democratic Progressive Party ने। नागालैंड विधानसभा चुनाव 2023 के बारे में देखते हैं। मतदान तिथि 27 फरवरी 2023 को, मतगणना हुई दो मार्च 2023 को, सीटों की कुल संख्या साठ थी। चुनाव परिणाम देखते हैं। पार्टी विजित पार्टी प्राप्त प्राप्त मत प्रतिशत में National Democratic Party Democratic Progressive Party ने 25 सीटें प्राप्त की, प्रतिशत बत्तीस दशमलव two two percent. Bharatiya Janata Party बारह सीटें प्राप्त की, परसेंटेज है अठारह दशमलव eight one percentage. National Congress Party सात सीटें प्राप्त की, नौ दशमलव पाँच छः परसेंट। नेशनल पीपल्स पार्टी पाँच सीटें प्राप्त हुई, परसेंटेज कुछ नहीं। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास दो पार्ट दो सीटें प्राप्त की, आठ दशमलव छः पाँच परसेंट। नागा पीपल्स फ्रंट दो सीटें प्राप्त किया, सात दशमलव जीरो नौ percent. Republic Republican Party of India Athawale की दो सीटें प्राप्त की। जनता दल यूनाइटेड वन एक सीटें प्राप्त की, तीन दशमलव दो पाँच परसेंट। स्वतंत्र निर्दलीय यानी निर्दलीय चार सीटें चार सीटें निकली, कुल टोटल साठ सीटें। ठीक है, महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखते हैं।
नागालैंड विधानसभा की साठ सीटों में से उनसठ सीटें अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित है। भारतीय जनता पार्टी अकुलटो विधानसभा विधानसभा क्षेत्र से निर्विरोध निर्वाचित हुई। भारतीय जनता पार्टी अकुलुटो विधानसभा क्षेत्र से निर्विरोध निर्वाचित हुई। नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी एनडीपीपी में हेकानी जखालू नागालैंड की पहली महिला विधायक के रूप में निर्वाचित हुई। सात मार्च 2023 को एनडीडीपी ने के नेता नेफियू रियो ने नागालैंड के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया। मार्च 2023 में मेघालय राज्य के विधानसभा चुनाव परिणाम जारी किए गए। इस चुनाव में सबसे अधिक सीटें किस दल को प्राप्त हुई? नेशनल पीपल्स पार्टी को, ठीक है। मेघालय विधानसभा चुनाव 2023 मतदान तिथि दो हज़ार सत्ताईस फरवरी दो हज़ार तेईस, चुनाव परिणाम दो हज़ार चुनाव परिणाम तिथि दो मार्च 2023 को, ठीक है। सीटों की कुल संख्या साठ, चुनाव परिणाम नेशनल पीपल्स पार्टी विजित सीटें छब्बीस, प्राप्त मत प्रतिशत इकतीस दशमलव four nine percent, United Democratic Party ग्यारह सीटें प्राप्त हुई, सोलह दशमलव वन टू वन परसेंट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कांग्रेस भी पाँच सीटें प्राप्त हुई, तेरह दशमलव one four percent, all India Trinamool Congress पाँच सीटें, तेरह दशमलव सात सात आठ percent, voice of the people's party चार सीटें, भारतीय जनता पार्टी दो सीटें, नौ दशमलव तीन तीन percent, H S H S P D P दो सीटें, तीन दशमलव तीन दशमलव तीन दशमलव पाँच छः परसेंट, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी दो दो सीटें, वन दशमलव एट एट परसेंट, स्वतंत्र दो दो सीटें, टोटल फिफ्टी नाइन सीटें, ठीक है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, मेघालय विधानसभा की साठ सीटों में पचपन सीटें अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित है। मेघालय में कुल उनसठ विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव संपन्न कराया गया। इस बार कॉनराड संगमा के नेतृत्व वाली नेशनल पीपल्स पार्टी ने सबसे अधिक छब्बीस सीटें प्राप्त की। सात मार्च 2023 को कॉनराड संग के संगमा ने लगातार दूसरी बार मेघालय के मुख्यमंत्री शपथ, मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। मार्च 2023 में नई दिल्ली में रायसीना डायलॉग का आयोजन किया गया। इस सम्मेलन में मुख्य अतिथि कौन थे थी? जॉर्जिया मेलोनी थी, ठीक है।
रायसीना डायलॉग 2023 परिचय। रायसीना डायलॉग भू राजनीतिक और भू रणनीतिक पर भारत का प्रमुख सम्मेलन है। आयोजन अवधि दो से चार मार्च 2023। आयोजन स्थल नई दिल्ली। आयोजनकर्ता विदेश मंत्रालय द्वारा ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के सहयोग से। संस्करण कौन था? आठवां संस्करण। प्रथम संस्करण 2016 में theme pro pro के provo provocation uncertainty uncertainty turbulence lighthouse in the tempest. मुख्य अतिथि कौन था? इटली के प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी। ठीक है। मार्च 2023 में त्रिपुरा विधानसभा चुनाव के परिणाम जारी किए गए। इस विधानसभा विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने कुल कितनी सीटों पर विजय प्राप्त की? तो ये बत्तीस सीटों पर विजय प्राप्त की। त्रिपुरा विधानसभा चुनाव 2023 मतदान तिथि 16 फरवरी 2023, परिणाम तिथि 2002 मार्च 2023 को कुल सीटों की संख्या 60। चुनाव परिणाम देखते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने बत्तीस सीटें प्राप्त की, अड़तीस दशमलव nine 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 seven percent. Tipra Motha party तेरह तेरह सीटें प्राप्त की। Communist party of India Marxist ग्यारह सीटें प्राप्त की, चौबीस दशमलव सिक्स दो परसेंट। राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस तीन सीटें प्राप्त की, आठ दशमलव पाँच छः percent. Indigenous peoples indigenous peoples front of Tripura एक सीट प्राप्त की, वन दशमलव टू सिक्स परसेंट। महत्वपूर्ण बिंदु के बारे में देखते हैं। त्रिपुरा विधानसभा की साठ सीटों में से दस सीटें अनुसूचित जातियों तथा बीस सीटें अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित हैं। आठ मार्च 2023 को भाजपा नेता माणिक साहा ने दूसरी बार त्रिपुरा के मुख्यमंत्री पद की शपथ मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। ठीक है। मार्च 2023 में उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय के अनुसार मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति के लिए गठित समिति में कौन शामिल नहीं होगा? मार्च 2023 में उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय के अनुसार मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति में गठित समिति में कौन शामिल नहीं होगा? तो गृह मंत्री इसमें नहीं शामिल होगा। ठीक है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति के संदर्भ में उच्चतम न्यायालय का निर्णय। संदर्भ, इसके संदर्भ में मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौबीस दो के तहत की जा सकती है, की जाती है, परंतु इसके, परंतु इनके नियुक्ति के लिए संविधान में कोई विशिष्ट विधायी प्रक्रिया वर्णित नहीं है। अभी तक इनकी नियुक्ति प्रधानमंत्री के नेतृत्व में मंत्रिपरिषद की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती थी। निर्णय तिथि दो मार्च 2023 को। निर्णय मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति तीन सदस्यीय उच्च स्तरीय समिति की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। समिति में शामिल होने वाले थे प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष का नेता, भारत का मुख्य न्यायाधीश। निर्णय दिया गया पाँच सदस्यीय संविधान पीठ द्वारा। ठीक है। संविधान पीठ के अध्यक्ष न्यायमूर्ति के एम जोसेफ, संविधान पीठ के सदस्य न्यायमूर्ति अजय रस्तोगी, न्यायमूर्ति ऋषिकेश राय, न्यायमूर्ति अनिरुद्ध बोस, न्यायमूर्ति सी टी रवि कुमार। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, लोकसभा में विपक्ष का नेता उपलब्ध न होने पर सबसे अधिक जनप्रतिनिधियों वाले विपक्षी दल के नेता को इस समिति में शामिल किया जाएगा। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य में लोकसभा में विपक्ष का नेता उपलब्ध न होने पर सबसे अधिक जनप्रतिनिधियों वाले विपक्षी दल के नेता को इस समिति में शामिल किया जाएगा। संसद जब तक अनुच्छेद तीन सौ चौबीस दो के तहत कोई विधि नहीं बना लेती तब तक इस निर्णय का पालन किया जाएगा। अद्यतन 10 अगस्त 2023 को केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने इस संदर्भ में एक एक विधेयक राज्यसभा में पेश किया। 12 दिसंबर 2023 को मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्ति सेवा सेवा शर्तें एवं पदावधि विधेयक 2023 को राज्यसभा में ध्वनि मत से पारित ध्वनि मत से पारित हुआ। इस विधेयक में मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक तीन सदस्यीय समिति के गठन का प्रावधान किया गया है। ती, इस तीन सदस्यीय समिति में प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष का नेता एवं कैबिनेट एवं एक कैबिनेट मंत्री शामिल होंगे। भारत के मुख्य न्यायाधीश को इस समिति में शामिल नहीं किया गया है। मार्च 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है? मार्च 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है? तो किया है हुबली धारवाड़ में। कहाँ किया है? हुबली धारवाड़ में। विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन कहाँ किया गया? उद्घाटन तिथि 12 मार्च 2023 को। उद्घाटनकर्ता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। उद्घाटन स्थल हुबली धारवाड़ कर्नाटक में किया। स्टेशन प्लेटफॉर्म का नाम Siddharoodha Swamiji Hubli station, Siddharoodha Swamiji Hubli station. Platform की लंबाई 1507 मीटर है। प्लेटफॉर्म की लंबाई 1507 मीटर है।
अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखते हैं। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आईआईटी धारवाड़ को राष्ट्र को समर्पित किया। जनवरी 2023 में सिद्ध रूढ़ा स्वामी जी हुबली स्टेशन को Guinness book of world record द्वारा विश्व के सबसे लंबे रेल प्लेटफॉर्म का दर्जा प्रदान किया गया था। इससे पूर्व गोरखपुर जंक्शन लंबाई तेरह दशमलव तेरह सौ छियासठ दशमलव तीन तीन मीटर विश्व का सबसे लंबा रेल रेल प्लेटफॉर्म था, ठीक है। इससे पहले मार्च 2023 में यूरोपीय आयोग ने किस भारतीय उत्पाद को संरक्षित भौगोलिक संकेतक पीजीआई का दर्जा प्रदान किया? तो किया कांगड़ा चाय को यूरोपीय आयोग ने, यूरोपीय आयोग ने, ठीक है। कांगड़ा चाय को यूरोपीय आयोग का संक्षिप्त भौगोलिक संकेतक का दर्जा मिला। दर्जा प्रदान तिथि 22 मार्च 2023 को। दर्जा प्रदानकर्ता यूरोपीय आयोग ने किया। दर्जा प्राप्त उत्पाद कांगड़ा चाय को। महत्वपूर्ण तथ्य क्या है? कांगड़ा चाय हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में उगाई जाती है। कांगड़ा चाय को वर्ष 2025 में जीआई टैग प्रदान किया गया था। 2005 में, सॉरी 2005 में कांगड़ा चाय को वर्ष 2005 में जीआई टैग प्रदान किया गया था। फरवरी 2023 में क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय कौन बना? तो ये बना केरल उच्च न्यायालय, केरल उच्च न्यायालय, ठीक है। क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय निर्णय प्रकाशन माह फरवरी 2023 में क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय केरल उच्च न्यायालय बना। केरल की क्षेत्रीय भाषा मलयालम है, ठीक है। निर्णय प्रदानकर्ता केरल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एस मणि कुमार और न्यायमूर्ति साजी साजी पी चाली, ठीक है। केरल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एस मणि कुमार और न्यायमूर्ति साजी पी चाली हैं, ठीक है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में, हाल ही में भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ द्वारा सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों को क्षेत्रीय भाषाओं में निर्णय को प्रकाशित करने पर जोर दिया गया है। उच्चतम न्यायालय के निर्णयों को क्षेत्रीय भाषा में अनुवादित करने के लिए न्यायमूर्ति अभय ओका की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है। जनवरी 2023 में भारत का पहला संविधान साक्षर जिला किसे घोषित किया गया? तो ये किया गया कोल्लम को। किसको? कोल्लम को, जो कोल्लम को, जो कि केरल में है, ठीक है। भारत का पहला संविधान साक्षर जिला घोषणा तिथि 14 जनवरी 2023 को। घोषणाकर्ता केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन ने भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कोल्लम केरल का है, ठीक है।
अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखते हैं। कोलम ने यह उपलब्धि संविधान साक्षरता अभियान द सिटीजन 2022 के परिणाम स्वरूप प्राप्त की है। कोल्लम ने यह उपलब्धि संविधान साक्षरता अभियान द सिटीजन 2022 के परिणाम स्वरूप प्राप्त की है। द सिटीजन 2022 अभियान का उद्देश्य जिले को संवैधानिक रूप से साक्षर बनाना था। जनवरी 2023 में देश का पहला पूर्ण डिजिटल बैंकिंग राज्य किसे घोषित किया गया? तो ये किया गया है केरल को, ठीक है। किसको किया गया? केरल को। देश का पहला पूर्ण डिजिटल बैंकिंग राज्य घोषणा थी सात जनवरी 2023 को। घोषणाकर्ता केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन ने। घोषित राज्य कौन सा? केरल को किया है, ठीक है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, केरल राज्य के सभी, केरल राज्य में सभी पात्र तीन दशमलव सात छः करोड़ खातों में कम से कम एक सेवा या उत्पाद डिजिटल रूप से उपलब्ध है। केरल द्वारा यह उपलब्धि भारतीय रिजर्व बैंक की डिजिटल भुगतान पारिस्थितिकी तंत्र का विस्तार और गहनता योजना के तहत हासिल की गई है, ठीक है। जनवरी 2023 में कौन सा जिला 5G तकनीक लागू करने वाला देश का पहला आकांक्षी जिला बन गया है? तो ये बन गया है विदिशा, ठीक है। कौन? विदिशा। फाइव जी आकांक्षी, फाइव जी तकनीक लागू करने वाला जिला देश का पहला आकांक्षी जिला कौन बना है? तो ये बना है विदिशा। लागू करने की तिथि एक तेरह जनवरी 2023 को। फाइव जी तकनीक लागू करने वाला देश का पहला आकांक्षी जिला बना है विदिशा, मध्य प्रदेश में है। विदिशा में फाइव जी तकनीक लागू किया गया स्टार्टअप सी डॉट के सहयोग से, स्टार्टअप सी डॉट के सहयोग से। मध्य प्रदेश में आकांक्षी जिलों की संख्या कितनी है? आठ। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सात जनवरी 2023 को, सात जनवरी 2023 को देश के 500 ब्लॉकों के विकास के लिए आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम का शुभारंभ किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनवरी 2018 में आकांक्षी जिला कार्यक्रम का शुभारंभ किया था। भारत के कुल 112 जिलों 112 आकांक्षी जिले हैं। भारत में कुल 112 आकांक्षी जिले हैं। उत्तर प्रदेश में कुल आठ आकांक्षी जिले हैं, जिनमें बहराइच, बलरामपुर, चंदौली, चित्रकूट, फतेहपुर, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर एवं सोनभद्र शामिल है, ठीक है। जनवरी 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर विश्व के सबसे लंबे river cruise MV Ganga Vilas को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया? तो ये कहाँ किया? वाराणसी में। कहाँ किया? वाराणसी में। जनवरी 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर विश्व के सबसे लंबे river cruise MV Ganga Vilas को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया? कहाँ किया? वाराणसी में, ठीक है। विश्व का सबसे लंबा रिवर क्रूज एमवी विकास एमवी गंगा विलास रवाना करता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से यात्रा प्रारंभ तिथि तेरह जनवरी 2023 को। यात्रा प्रारंभ स्थल वाराणसी में, यात्रा समाप्ति स्थल बोगीबिल बोगीबिल डिब्रूगढ़ असम में। यात्रा अवधि इक्यावन दिन, एक मार्च 2023 तक, एक मार्च 2023 तक।
यात्रा के दौरान तय की जाने वाली दूरी बत्तीस सौ किलोमीटर से अधिक, बत्तीस सौ किलोमीटर से अधिक। क्षमता छत्तीस पर्यटकों की, क्षमता छत्तीस पर्यटकों की। संबंधित तथ्य, इक्यावन दिनों की यात्रा में यह भारत पाँच राज्यों से, पाँच राज्यों से और बांग्लादेश के सत्ताईस रिवर सिस्टम से होकर असम के डिब्रूगढ़ पहुंचेगा, असम के डिब्रूगढ़ पहुंचेगा। यात्रा के दौरान यह क्रूज पचास से अधिक पर्यटन स्थलों पर रुका, जिनमें विश्व विरासत स्थल भी शामिल है। एम बी गंगा विलास में सभी लग्जरी सुविधाओं के साथ साथ M B M B Ganga Vilas में सभी लग्जरी सुविधाओं के साथ साथ तीन डेक छत्तीस पर्यटकों की क्षमता वाले अट्ठारह स्वीट्स स्वीट स्वीट्स हैं स्वीट्स हैं। इसकी पहली यात्रा में स्विट्जरलैंड के बत्तीस पर्यटक शामिल थे। इसकी पहली यात्रा में स्विट्जरलैंड के बत्तीस पर्यटक शामिल थे। तेरह जनवरी दो हज़ार तेईस को प्रधानमंत्री ने वाराणसी में टेंट सिटी का उद्घाटन किया। तेरह जनवरी दो हज़ार तेईस को प्रधानमंत्री ने वाराणसी में टेंट सिटी का भी उद्घाटन किया। ठीक है। जनवरी 2023 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय हरित hydrogen mission, national green hydrogen mission को मंजूरी प्रदान की। इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इस मिशन का प्रारंभिक परिव्यय उन्नीस हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ रुपए। इससे प्रतिवर्ष कम से कम पाँच मिलियन मीट्रिक टन की हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता का विकास होगा। इससे प्रतिवर्ष कम से कम पाँच मिलियन मीट्रिक टन की हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता का विकास होगा। इससे ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में प्रतिवर्ष लगभग पचास मिलियन मीट्रिक टन की कटौती की संभावना है। इससे ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में प्रतिवर्ष लगभग पचास मिलियन मीट्रिक टन की कटौती की संभावना है। ये सभी चारों कथन सत्य हैं, ठीक है। हरित राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन के बारे में देखते हैं। नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन मंजूरी तिथि चार जनवरी 2023 को, मंजूरी प्रदाता केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा, प्रारंभिक परिव्यय उन्नीस हज़ार सात सौ चौवालीस करोड़ रुपए। उद्देश्य क्या है? भारत को हरित हाइड्रोजन और इसके सहायक सहायक उत्पादों उत्पादों के उत्पादन, उपयोग और निर्यात के लिए एक वैश्विक हब बनाना। मिशन से संभाव संभावित परिणाम 2030 तक। मिशन के संभावित परिणाम 2030 तक लगभग 125 गीगावाट की संबद्ध अक्षय ऊर्जा क्षमता वृद्धि एवं प्रतिवर्ष कम से कम पाँच मिलियन मीट्रिक टन एमएमटी की हरित हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता का विकास। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में प्रतिवर्ष 50 मिलियन मीट्रिक टन की कमी। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में प्रतिवर्ष 50 मिलियन मैट्रिक मीट्रिक टन की कमी। आठ लाख करोड़ रुपए से अधिक का निवेश। छः लाख से अधिक रोजगार का सृजन। एक लाख करोड़ रुपए से अधिक मूल्य के जीवाश्म ईंधन में आयात में कमी।
मिशन के महत्वपूर्ण बिंदु और घटक, मिशन के महत्वपूर्ण बिंदु और घटक, हरित हाइड्रोजन संक्रमण कार्यक्रम के लिए रणनीतिक हस्तक्षेप site, strategic intervention for green hydrogen transition programme. इसके अंतर्गत दो वित्तीय प्रोत्साहन तंत्र बनाए गए हैं। इलेक्ट्रोलाइजर का घरेलू विनिर्माण, इलेक्ट्रोलाइजर का घरेलू विनिर्माण, हरित हाइड्रोजन का उत्पादन। Strategic hydrogen innovation partnership, strategic hydrogen innovation partnership, इसके तहत अनुसंधान एवं विकास के लिए सार्वजनिक निजी भागीदारों की सुविधा प्रदान की जाएगी। Green hydrogen hub, green hydrogen hub बड़े पैमाने पर उत्पादन और हाइड्रोजन उत्पादन और या हाइड्रोजन के उपयोग में सक्षम क्षेत्रों की पहचान की जाएगी और उन्हें ग्रीन हाइड्रोजन हब के रूप में विकसित किया जाएगा। Green hydrogen hub, green hydrogen hub बड़े पैमाने पर उत्पादन या हाइड्रोजन के उपयोग में सक्षम क्षेत्रों की पहचान की जाएगी और उन्हें ग्रीन हाइड्रोजन हब के रूप में विकसित किया जाएगा। नीतिगत ढांचा, पॉलिसी फॉर फ्रेमवर्क, हरित हाइड्रोजन इकोसिस्टम की स्थापना करने के लिए एक सक्षम नीतिगत ढांचा विकसित किया जाएगा। मिशन के तहत एक समन्वित कौशल विकास कार्यक्रम चलाया जाएगा। एक मजबूत मानक और विनियमन ढांचा का विकास किया जाएगा। यह मिशन उभरते अंतिम उपयोग क्षेत्रों और उत्पादन मार्गों मार्गों में पायलट परियोजनाओं का परियोजनाओं का भी समर्थन करेगा। नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय संबंधित घटकों के लिए योजना दिशा निर्देश तैयार करेगा। अब देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय के बारे में, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय घटना के बारे में। जनवरी दो हज़ार चौबीस में संपन्न गुटनिरपेक्ष आंदोलन एन ए एम के उन्नीसवें शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया कंपाला युगांडा में, ठीक है, कहाँ किया गया? कंपाला युगांडा में। गुटनिरपेक्ष आंदोलन एन एम ए का उन्नीसवां शिखर सम्मेलन आयोजन अवधि पंद्रह फरवरी पंद्रह से बीस जनवरी दो हज़ार चौबीस। आयोजन स्थल कंपाला युगांडा में। आज थीम क्या है? साझा वैश्विक समृद्धि के लिए गहरा सहयोग, deepening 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 cooperation for shared global affluence. अध्यक्षता की एच ई योवेरी कागुटा मुसेवेनी, राष्ट्रपति युगांडा गणरा युगांडा राष्ट्रपति युगांडा गणराज्य के, ठीक है। भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने, एस जयशंकर ने। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में, अफ्रीकी देश युगांडा 2024 से सैंतालीस तक गुटनिरपेक्ष आंदोलन एनएमए की अध्यक्षता कर रहा है।
दो जन जनवरी 2024 में विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया दावोस में। कहाँ किया गया? दावोस में। ठीक है, विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं बैठक के बारे में देखते हैं। आयोजन अवधि 15 से 19 जनवरी 2024। आयोजन स्थल दावोस स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, संस्करण कौन सा है? चौवनवा। भारत की ओर से प्रतिनिधित्व किया गया स्मृति ईरानी, अश्विनी वैष्णव और हरदीप सिंह पुरी केंद्रीय मंत्री ने। बैठक की थीम क्या है? रीबिल्डिंग ट्रस्ट। रीबिल्डिंग ट्रस्ट। वर्ष 2024 में यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति के छियालीसवें सत्र की अध्यक्षता और मेजबानी कौन करेगा? तो करेगा भारत। ठीक है, कौन करेगा? भारत करेगा। यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का छियालीसवां सत्र अध्यक्षता या मेजबानी करेगा भारत पहली बार। विश्व धरोहर समिति की बैठक का आयोजन 21 से 31 जुलाई 2024 को। विश्व धरोहर समिति में शामिल देश 21 देश। ठीक है, Argentina, Belgium, Bulgaria, Greece, Bharat, Italy, Jamaica, Japan, Kazakhstan, Kenya, Lebanon, Mexico, Qatar. Qatar, दक्षिण कोरिया, दक्षिण Korea, Rwanda, Saint Vincent grenade Grenadines, Senegal, तुर्की, यूक्रेन, वियतनाम और जाम्बिया। कार्यकाल विश्व धरोहर सम्मेलन के अनुसार समिति के सदस्य का कार्यकाल छह वर्ष होता है। जनवरी 2024 में शेख हसीना ने पांचवी बार बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली। ये किस राजनीतिक पार्टी की प्रमुख हैं? तो यह है बांग्लादेश अवामी लीग से। ठीक है, शेख हसीना ने पांचवी बार बांग्लादेश के प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। ठीक है, शपथ ग्रहण तिथि ग्यारह जनवरी 2024 को शपथ दिलाया राष्ट्रपति मोहम्मद शहाबुद्दीन ने। राष्ट्रपति मोहम्मद शहाबुद्दीन ने शपथ लिया शेख हसीना ने पांचवी बार। ठीक है, अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में सात जनवरी 2024 को हुए आम चुनाव में शेख हसीना की पार्टी बांग्लादेश अवामी लीग ने 300 सदस्यीय संसद में 223 सीट पर दर्ज जीत दर्ज की, की है। इस चुनाव का मुख्य विपक्षी बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी बीएनपी और उसके सहयोगियों ने बहिष्कार किया था। शेख हसीना बांग्लादेश की बारहवीं प्रधानमंत्री हैं। जनवरी 2024 में फ्रेडरिक एक्स किस देश के नए सम्राट बने? तो ये बने डेनमार्क के।
फ्रेडरिक एक्स डेनमार्क के नए सम्राट। राज्य राज्याभिषेक तिथि चौदह जनवरी 2024 को नए सम्राट बने फ्रेडरिक एक्स पचपन वर्षीय। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में डेनमार्क के सम्राट का पद तिरासी वर्षीय रानी मार्गरेट द्वितीय के स्वेच्छा से सिंहासन छोड़ने के कारण खाली हुआ। डेनमार्क ने 900 वर्षों के इतिहास में ऐसी पहली बार हुआ जब किसी राजा रानी ने स्वेच्छा से सम्राट का पद छोड़ा। मार्गरेट द्वितीय फ्रेडरिक एक्स की माँ है। ये उन्नीस सौ बहत्तर से डेनमार्क की शासिका थी। दिसंबर 2023 में जारी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो ये किया है सातवां। कौन सा? सातवां। जलवायु परिवर्तन सूचकांक climate change performance index CCPI 2024 जारी तिथि 8 दिसंबर 2023 जारीकर्ता German watch new climate institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क इंटरनेशनल। सम्मिलित देशों की संख्या तिरसठ देश एवं यूरोपीय संघ। संकेतक चार, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन चालीस परसेंट, नवीकरणीय ऊर्जा बीस परसेंट, ऊर्जा उपयोग बीस परसेंट, जलवायु नीति बीस परसेंट। शीर्ष तीन देश डेनमार्क स्कोर पचहत्तर दशमलव five nine percent, Estonia score बहत्तर दशमलव जीरो सात परसेंट, फिलीपींस स्कोर सत्तर दशमलव सत्तर परसेंट। इस सूचकांक में किसी भी देश को पहला पहला, दूसरा और तीसरा स्थान प्राप्त नहीं किया गया है। ठीक है, अंतिम तीन देश सड़सठवें नंबर पर सऊदी अरब स्कोर उन्नीस दशमलव तीन तीन परसेंट, तीन छाछठ नंबर पर ईरान स्कोर तेईस दशमलव फाइव थ्री परसेंट, पैंसठवें नंबर संयुक्त अरब अमीरात यूएई स्कोर दो चौबीस दशमलव पाँच पाँच परसेंट। भारत की रैंक सातवीं रैंक स्कोर है सात दशमलव सत्तर दशमलव two five percent. C C P I दो हज़ार तेईस में भारत की रैंक आठवीं है, स्कोर सड़सठ आठवीं थी, सड़सठ पॉइंट थ्री फाइव सिक्स सड़सठ पॉइंट थ्री फाइव। अन्य देशों की रैंकिंग इक्यावन, चीन की है इक्यावन, स्कोर है पैंतालीस दशमलव पाँच छः, रूस की है तिरसठ, स्कोर है इकतीस परसेंट, सत्तावन यूएसए की सत्तावन, स्कोर है बयालीस दशमलव सात नौ। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, भारत ने लगातार पाँचवें वर्ष इस सूचकांक में शीर्ष दस में स्थान प्राप्त किया है।